Hello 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 everyone, कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब बहुत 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 अच्छे हैं, है ना? और अपने स्वास्थ्य का बहुत ज़्यादा ख्याल भी रख रहे हैं और रोगों से दूर भी हैं, क्योंकि आजकल इतनी सारी बीमारियां जो चल रही हैं। तो चलो आज का ये चैप्टर हम अपने इस स्वास्थ्य और रोगों के बारे में ही बात करने पे शुरू करते हैं, ठीक है? क्योंकि आज के हमारे चैप्टर का नाम ही एक्चुअली ये है, तो मुझे पूछना भी ज़रूरी है कि भाई आपका स्वास्थ्य कैसा है और आप रोगों से दूर हैं या नहीं। क्योंकि अगर आप ये दोनों ही चीज़ें फॉलो करोगे कि आप स्वस्थ हैं और रोगों से दूर हैं, तभी तो आप हमसे रोज़ मिल पाओगे, है ना? हमारी क्लासेस साथ साथ चलेंगी। तो चलो बच्चा लोग, मैं हूँ विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और दोनों साथ मिलके शुरू करते हैं अपने अपने इस चैप्टर के सफ़र को, ठीक है? तो फटाफट से कमेंट्स में बता दो कि भाई आपकी हेल्थ कैसी है और कोई रोग तो नहीं है, कोई डिजीज तो नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है। उसी के साथ फटाफट से क्या करते हैं, अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर कर दो, इसका लिंक शेयर कर दो, ताकि वो क्या करें, इसको फटाफट से आके ज्वाइन कर लें, क्योंकि जो चैप्टर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि जैसा कि आप नाम से इस चैप्टर के और मेरी बातों से ही समझ चुके हैं कि एक्चुअली में आज हम क्या बात करेंगे, क्या शुरू करेंगे, ठीक है? तो चलो फटाफट से शुरू कर देते हैं अपने इस चैप्टर को और देखते हैं कि भाई इसमें क्या-क्या है, क्या-क्या हम बात कर सकते हैं, क्या-क्या हमको जानकारियां इससे मिल सकती हैं, ठीक है? चलो फिर फटाफट से आ जाओ सबके सब और क्लास को शुरू कर देते हैं। भाई शुरू करने से पहले लाइक कर दो वीडियो को, ठीक है? और फटाफट से थम्स अप दिखा दो कि हाँ हम सब रेडी हैं, ठीक है? तो अपनी कॉपी, पेन, पेंसिल, रबड़, खाना पानी जो भी लेके बैठना है बैठ जाओ, क्योंकि इस पूरी क्लास में आपको कहीं भी उठ के नहीं जाना है, ठीक है? चलो फिर शुरू कर देते हैं और बात करते हैं भाई अपने टॉपिक के ऊपर कि भाई मानव का स्वास्थ्य और रोग दोनों का क्या कॉम्बिनेशन है इस चैप्टर में, ठीक है? तो चलो इस कॉम्बिनेशन को जानते हैं और बात करते हैं कि भाई सबसे पहले अगर हम स्वास्थ्य की बात करते हैं, ठीक है, स्वास्थ्य क्या होता है? हेल्थ होता है। अगर स्वास्थ्य देखें हम तो स्वास्थ्य क्या है? हेल्थ है किसी भी एक पर्टिकुलर पर्सन की, ठीक है? ये क्या होती है? ये वो अवस्था है, यानी कि ये वो सिचुएशन है, ये वो कंडीशन है, इसको हम कहेंगे कि अवस्था है या कंडीशन है जहां पर क्या होता है, मनुष्य का शरीर जो होता है वो सुचारू रूप से, यानी कि बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है। ठीक, क्या करता है? सुचारू रूप से, सुचारू रूप से अपने कार्य को पूरा करता है, कार्य को पूरा करता है, ठीक है? तो यहाँ पे स्वास्थ्य वाली कंडीशन वो हो सकती है। लेकिन यहाँ पर हमने यहाँ पर हमने, अगर आपको याद हो तो बात करी थी कि भाई डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से कि सिर्फ अगर हमारा बॉडी हेल्दी है तो वही स्वस्थ होना नहीं कहलाता है। तो हमारे डब्ल्यू एच ओ ने कुछ गाइडलाइंस दी थी, ठीक है। अगर हम डब्ल्यू एच ओ की बात करते हैं, अब बहुत सारे बच्चे फिर से वही पूछेंगे मैम डब्ल्यू एच ओ क्या होता है, तो भाई वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन, ये क्या है आपका डब्ल्यू एच ओ, ठीक है। तो डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया था, कुछ गाइडलाइंस दी थी, उनके हिसाब से भाई उन्होंने बोला कि सिर्फ जब आपका शरीर जो है ऐसी कंडीशन में है कि जहां पर वो सुचारू रूप से यानी कि एक अच्छे तरीके से काम कर रहा है, हम नहीं कहते कि वो स्वस्थ कहलाएगा, क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग थे जो स्वस्थ होने के बाद भी क्या कर रहे थे, बहुत सारी उनमें दिक्कतें आ रही थी कि वो स्वस्थ हैं, लेकिन क्या हो रहा था कि वो इमोशनली बहुत डिप्रेस्ड हो गए थे, परेशान हो गए थे, मेंटली परेशान थे, ठीक है। फिर सोशली वो लोग अच्छे से बिहेव नहीं कर रहे थे, ठीक है, फैमिली में अच्छे से बिहेव नहीं कर रहे थे। तो ये सारी की सारी चीजें किस में आई कि भाई उन्होंने बोला कि अगर ये सारी चीजें मिला के आप अच्छे से चल रहे हो तभी आप स्वस्थ कहलाओगे। तो डब्ल्यू एच ओ ने क्या जोड़ा उसमें, डब्ल्यू एच ओ ने उसमें जोड़ा कि भाई आप मानसिक रूप से, अगर हम बोले मानसिक रूप से भी स्वस्थ होने बहुत जरूरी है, ठीक है। उसके बाद उन्होंने बोला सामाजिक रूप से, ठीक है। फिर क्या बोला, फिर बोला भाई शारीरिक रूप से भी, ठीक है, शारीरिक रूप से भी होंगे, ठीक है। तो उन्होंने ये सब चीजें इसमें डाली कि भाई अगर ये सब चीजें भी आपकी परफेक्टली काम कर रही हैं तो आप क्या है, स्वस्थ कहलाएंगे। क्योंकि ऐसी बहुत सारी कंडीशंस देखी गई जहां पर क्या था, लोग स्वस्थ थे, हेल्दी थे, लेकिन फिर भी गलत कामों में उनका दिमाग जा रहा था, ठीक है, फिजिकली बहुत सारे चेंजेस हो रहे थे गलत तरीके से, ठीक। तो देखो कैसे कि अगर सपोज करो अनफॉर्चुनेटली किसी का रेप होता है तो क्या होता है, हम कहेंगे क्या कि वो व्यक्ति स्वस्थ है? नहीं। अगर कोई इस तरीके काम करता है तो हम लोग क्या बोलते हैं कि इसका दिमाग खराब है, ये पागल है, इस तरीके से बोला जाता है कोई बंदा अगर कोई गलत काम करता है तो। क्यों? क्योंकि हमें लगता है कि इसका जो ऊपर का माला है वो खाली है, यहाँ पे कुछ नहीं है। इसका मतलब क्या है कि भाई मानसिक रूप से वो क्या है, कमजोर है, क्योंकि उसके दिमाग में गलत चीजें आ रही हैं, ठीक है। तो मानसिक रूप से क्या है, बीमार है, रोगी है वो। समझ रहे हो आप मैं क्या कह रही हूँ? तो बेसिकली जो स्वास्थ्य है वो ये कहलाएगा। अब जब वो गलत चीजें कर रहा है तो इसका मतलब वो क्या है, वो रोग है। उसके दिमाग में गलत चीजें आ रही हैं तो वो क्या कहलाएगा, रोग कहलाएगा, बीमारी कहलाएगी, ठीक है। यानी कि जो क्या है, डिजीज, ठीक है, डिजीज।
ये क्या है? बीमारी। यहाँ पे क्या होता है भाई, जो ये ऐसी अवस्था है जहाँ पे शरीर क्या करता है, सुचारू रूप से काम नहीं करता है। मतलब कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ दिक्कतें आती रहती हैं, कभी बुखार हो गया, कभी खांसी जुकाम हो गया, कभी कोई बीमारी, कभी कोई बीमारी, तो वो अवस्था क्या कहलाएगी, बीमारी की अवस्था, ठीक है, जिसमें क्या हो रहा है, किसी रोग से क्या है, हम ग्रसित हैं, यानी कि संक्रमित है किसी चीज से, ठीक है। तो ये वो अवस्था है जहां पे जो शरीर होता है, शरीर की जो शारीरिक स्थिति होती है, अरे इरेजर लेनी थी भाई, क्या हो गया, अब हो गया ठीक, पता नहीं क्या हो रहा था। शरीर की जो कार्यिक स्थिति होती है, ठीक है, कार्य की स्थिति होती है, वो सुचारू रूप से नहीं चलती है, सुचारू रूप से नहीं चलती है, ना चलकर परिवर्तित हो जाती है या चेंज हो जाती है, परिवर्तित हो जाती है, ठीक है, परिवर्तित हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, कुछ लक्षण हमको दिखने लगते हैं कि हमारी बॉडी में चेंजेस हो रहे हैं, लक्षण दिखते हैं या दिखने लगते हैं, ठीक है, जिससे हमें पता चलता है कि भाई हमारे शरीर में कुछ ना कुछ गड़बड़ी तो हो रही है, ठीक है। तो बेसिकली ये था स्वास्थ्य और ये क्या था, रोग, ठीक है। तो ये दोनों ही चीजें क्या है, आपस में क्या है, जुड़ी हुई हैं। देखो इस चैप्टर को बहुत अच्छे से समझना, बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखना, क्योंकि ये चैप्टर समझने में थोड़ी सी दिक्कत भी होगी और बहुत सारा मजा भी आएगा। नहीं समझोगे तो वही फंसे के फंसे रह जाओगे, आपका एरोप्लेन उड़ जाएगा, और आपका एरोप्लेन उड़ जाएगा तो क्या होगा, फ्लाइट छूट जाएगी, और क्या होगा भाई, कुछ नहीं हो पाएगा, फिर आप वहीं के वहीं रह जाओगे, ठीक है। तो इनडायरेक्टली मैं क्या कहना चाह रही हूँ कि इसको समझो, वरना कुछ समझ में नहीं आएगा और कुछ लिख नहीं पाओगे, ये कहना चाह रही हूँ। हम्म? चलो आगे बढ़ते हैं। तो भाई ये दो चीजों के बारे में हमने पढ़ लिया, क्योंकि हमारा चैप्टर यही है, ठीक है। तो यहाँ जो मैंने ये समझाया है वो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको आप एक बार इसके साथ गो थ्रू कर लेना, मतलब इसको देख लेना, ठीक है, अगर आपको क्या यहाँ पे समझ में ना आए, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। अब चैप्टर का ओवरव्यू ले लेते हैं। बात आती है कि भाई चैप्टर का ओवरव्यू क्यों लेते हैं। चैप्टर का ओवरव्यू जो होता है वो क्या है, हमें समझने में मदद करता है। हर बार बताती हूँ कि भाई अगर हमें मालूम है कि इस सब्जेक्ट में ये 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 चीज़ें हैं, इस पर्टिकुलर टॉपिक में ये चीज़ें हमको कवर करनी है, ये चीज़ें हमें मालूम है, तो चैप्टर को समझने में क्या होता है, आसानी हो जाती है। तो चलो फटाफट से इसका ओवरव्यू ले लेते हैं कि भाई चैप्टर हमको क्या पुकार रहा है, क्या कहना चाह रहा है कि मेरे अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। चलो आ जाओ।
तो सबसे पहले यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, रोगों के बारे में पढ़ेंगे कि भाई मानव स्वास्थ्य में कौन-कौन से रोग, कौन, मानव स्वास्थ्य को कौन-कौन से रोग क्या प्रभावित करते हैं, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। ठीक है, तो यहाँ पर हम रोगों की बात कर रहे हैं। ठीक है, रोग यानी कि डिजीज। रोग किससे होते हैं, किससे होते हैं रोग? फटाफट से कमेंट में बताओ किससे होते हैं। हाँ, कुछ एंटीजेंस होते हैं जो हमारी बॉडी को क्या करते हैं, इफेक्ट करते हैं। ठीक है, ठीक है, चलो तो यहाँ पर जब हम बात करेंगे तो इस चैप्टर में रोगों में हम क्या बात करेंगे, तीन चीजें देखेंगे। ठीक है, यहाँ पर हम तीन चीजें पढ़ेंगे। सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे भाई, सबसे पहले हम देखेंगे रोगों के बारे में कि भाई कि कौन-कौन से ऐसे क्या हैं रोग हैं जो किस किस तरीके से होते हैं। तो सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, जीवाणु रहित रोग, अरे जीवाणु जनित रोग पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, जीवाणु जनित रोग, ये देखेंगे। ठीक है, ये देखेंगे। फिर क्या बात करेंगे हम, जीवाणु के बाद और कौन कौन से हैं, जीवाणु के बाद हमारे पास आ गया विषाणु। ठीक है, विषाणु जनित रोग। फिर क्या आ जाते हैं, कवक आ जाते हैं। ठीक है, कवक जनित रोग। फिर क्या आते हैं, प्रोटोजोआ आ जाएंगे जी, प्रोटोजोआ, ठीक है, या फिर प्रोटोजोअन जनित रोग। ठीक है, उसके बाद क्या आ गया हमारे पास, कौन सा कलर ले, ये ले लेते हैं चलो। फिर हमारे पास आएगा हेलमिन्थिस, हेलमिन्थिस, ठीक है, हेलमिन्थिस जनित रोग। तो ये वो है, ये वो है क्या है, कारक है। हाँ, ये कारक है जिसकी वजह से रोग होगा। ठीक है, फिर उसके बाद भाई जब यहाँ पर ये रोग हो रहा है तो इनकी वजह से कुछ ना कुछ बदलाव होंगे। ठीक है, इनके अगेंस्ट क्या होगा, जब यहाँ पे बदलाव होंगे, ठीक है, हमारे शरीर में, तो हमारे शरीर में क्या होता है, कुछ कुछ बदलाव होता है। जैसे कि जब हमारे बॉर्डर पे क्या होता है कि कोई हलचल नजर आती है तो कौन एक्टिव हो जाती है, आर्मी एक्टिव हो जाती है। बिल्कुल उसी तरीके से जब हमारे शरीर में कुछ हलचल होती है, हमारे शरीर को कुछ महसूस होता है कि कुछ तो बाहर से आया है, तो क्या होता है कि जो हमारे शरीर की आर्मी है वो फटाफट से एक्टिव हो जाती है। किस लिए एक्टिव हो जाती है? हमारे शरीर को बचाने के लिए एक्टिव हो जाती है। ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, इम्यून सिस्टम, यानी कि प्रतिरक्षा तंत्र बोलते हैं। ठीक है, तो हमारा प्रतिरक्षा तंत्र क्या करेगा, इनके अगेंस्ट में काम करेगा, जिसका मतलब है कि इसके बाद हम क्या पढ़ेंगे, प्रतिरक्षा तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, प्रतिरक्षा प्रतिरक्षा तंत्र के बारे में पढ़ेंगे, जिसको हम क्या बोलते हैं, इम्यून सिस्टम बोलते हैं। ठीक है, चलो यहाँ पर प्रतिरक्षा तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। फिर दूसरा क्या देखेंगे हम, टीकाकरण देखेंगे। ठीक है, कि उसको रोकने के लिए टीकाकरण भी होता है, यानी कि वैक्सीनेशन। प्रतिरक्षा तंत्र क्या है भाई, वो तो अपने आप ही क्या होगा, हमारे शरीर में उन एंटीजेंस के अगेंस्ट क्या होगा, कुछ ना कुछ बदलाव आ जाएगा। ठीक है, लेकिन कभी-कभी होता है कि जब हमारी बॉडी उसे फेस करने में फेल हो जाती है तो क्या होता है कि वे बाहर से हेल्प लेनी पड़ती है। जैसे कि किसी दो देशों में सपोज करो युद्ध हुआ, एक बहुत शक्तिशाली था, हम्म, और दूसरा क्या था, उसके सामने कमजोर था। तो जो कमजोर वाला होगा, कमजोर वाला देश होगा, वो क्या करेगा, दूसरे देश से क्या करेगा, हेल्प मंगवाएगा। ठीक है, कि भाई मुझे तुमसे हेल्प चाहिए कि मुझे इसके अगेंस्ट लड़ना है। जैसे कि क्या हुआ, रशिया और यूक्रेन में हुआ। ठीक है, रशिया क्या था, बहुत ज्यादा पावरफुल देश था, यूक्रेन क्या था, बहुत ज्यादा, मतलब उसके बराबर बराबरी करें तो कहीं भी नहीं था। तो क्या हुआ कि भाई रशिया ने उस पर हमला किया। ठीक है, तो क्या हुआ, यूक्रेन की मदद करने के लिए पहले तो वो लड़ता रहा लड़ता रहा, लेकिन बाद में जब वो नहीं लड़ पा रहा था तो उसको क्या मिला, बाहर से मदद लेनी ही पड़ी थी कि आओ और मेरी हेल्प करो। ठीक है, तो बिल्कुल उसी तरीके से जब हमारा इम्यून सिस्टम यानी कि हमारा प्रतिरक्षा तंत्र उससे लड़ने में क्या होता है, नाकामयाब होने लगता है, तो बाहर से हेल्प लेनी पड़ती है हमको, जिसको हमने टीकाकरण नाम दिया। ठीक है, टीकाकरण यानी कि वैक्सीनेशन। ठीक है, ये क्लियर है बिल्कुल। चलो अब जब वैक्सीनेशन ले लेंगे फिर क्या होगा भाई, हमारी बॉडी बिल्कुल अच्छे से काम करने लगेगी, है ना। लेकिन इसके बाद भी क्या होता है, कुछ ऐसी बीमारियां बन जाती हैं जो कहते हैं लाइलाज बन जाती हैं, और कुछ ऐसी कि अगर शुरू में पता चल जाए तो हो सकता है ठीक हो जाए, नहीं पता चला तो भाई अल्टीमेटली डेथ है उस बंदे की। तो कौन कौन सी बीमारियां हैं ऐसी जिनके बारे में हम देखेंगे भाई, एड्स। एड्स क्या है, लाइलाज बीमारी है। ठीक है, कितना भी देख लो, कुछ भी कर लो, आपको बीमारी ये ठीक नहीं होगी। ठीक है, चाहे पहली स्टेज में पता चल जाए या आखिरी स्टेज में। ठीक, उसके बाद क्या देखेंगे हम, फिर हम बात करेंगे कैंसर के बारे में। ठीक है, कैंसर के बारे में बात कर लेंगे। कैंसर कैसा है भाई, कैंसर ऐसा है कि अगर एक बार को हम कह सकते हैं कि स्टार्टिंग में पता चल जाता है तो ठीक हो जाएगा, लेकिन अगर वो स्टार्टिंग का उसका फेज निकल गया फिर वो ठीक नहीं होगा, फिर अल्टीमेटली डेथ है। ठीक, उसके बाद हम आएंगे भाई ड्रग्स एंड अल्कोहल।
इसके दुष्प्रभाव भी देखेंगे हम, दुष्प्रभाव के बारे में बात करेंगे, ठीक है। क्योंकि भाई अल्कोहल और ड्रग क्या है, दोनों ही बहुत ही बुरी चीज है, इनकी लत पड़ जाए तो बहुत बुरी चीज है। अब गाना मत गाने लग जाना कि मुझे तो इनकी लत लग गई, मुझे तो तेरी लत लग गई, ठीक है, क्योंकि वो गाना भी बहुत फेमस है ना। तो लत वाली अगर बात आ जाती है तो इनकी जो लत होती है, इनकी जो आदत होती है वो बहुत खराब होती है, उसके दुष्परिणाम भी बहुत बुरे होते हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक। चलो, तो ये है हमारे चैप्टर का ओवरव्यू। हम्म, तो फटाफट से देख लेते हैं कि आज भाई आज हम क्या पढ़ेंगे। ये तो हम पूरे चैप्टर में पढ़ेंगे, पूरे चैप्टर को देखेंगे, लेकिन बेसिकली आज पढ़ना क्या है। तो आज हमको क्या पढ़ना है, आज हम बात करेंगे सबसे पहले भाई परिचय, ठीक है, कि जो ऑलरेडी मैं परिचय आपको चैप्टर का दे चुकी हूँ, ठीक। फिर रोग क्या है, ठीक है, और उसके बाद इसके प्रकारों को देखेंगे। हम्म, चलो फटाफट से आ जाओ, फिर बात कर लेते हैं परिचय की। तो परिचय में अगर देखें तो हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, है ना। आ, हम्म, तो रोग देख लेते हैं, चलो ठीक है। अगर हम रोगों की बात करते हैं, ठीक है, रोग की बात कर रहे हैं हम, तो रोग क्या होते हैं जनरली दो तरीके के होते हैं, ठीक है, दो तरीके के रोग होते हैं। कौन से होते हैं फटाफट से कमेंट में बता दो भाई, फटाफट से बता दो कौन कौन से होते हैं, जल्दी से, किसको मालूम है, चलो देख लेते हैं। हाँ, बातें करने से कुछ नहीं होने वाला है, इतना याद रख लेना, ठीक है। चैप्टर को समझो, मजा आएगा चैप्टर को समझने में, क्योंकि देखो ये चैप्टर सिर्फ हमारी पढ़ाई के लिए नहीं दिए जाते हैं। अगर हम कोई चैप्टर पढ़ रहे हैं तो वो किसी ना किसी रीजन से दिए जाते हैं, उनका कोई ना कोई महत्व होता है, इंपॉर्टेंस होता है हमारी अपनी पर्सनल लाइफ में भी, प्रोफेशनल लाइफ में और सोशल लाइफ में, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि हमारा स्वास्थ्य क्या है और उससे रिलेटेड बीमारियां क्या है, ठीक है, कैसे आप अपने आप को, अपने आस पड़ोस को कैसे स्वस्थ रख सकते हो, ठीक है, क्योंकि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं कि भाई अगर किसी बंदे को बीमारी है, ठीक है, जैसे कोरोना का एग्जाम्पल लेते हैं, तो उसको क्या बोला था कि ये फैलने वाली छुआछूत वाली बीमारी है, तो लोग अपने आप को क्या करते, जागरूक कर रहे थे कि भाई हमको क्या करना है, दूसरे लोगों से दूर रहना है, डिस्टेंस मेंटेन करना है, ठीक है। वरना क्या होगा कि हो सकता है कि अगर हमें है तो हमसे हमारे परिवार वालों को हो जाए या कोई बाहर वाले को हो जाए जो देखने आए, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, रोगों से, रोग जो होता है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हम एक दूसरे से क्या है, कनेक्टेड है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, सारे के सारे नहीं, कुछ। तो चलो देख लेते हैं कि भाई पहला कौन सा है, पहला है संक्रामक, ठीक है, संक्रामक रोग।
ठीक है, और दूसरा क्या है, दूसरा देख लेते हैं असंक्रमक। असंक्रमक रोग। ठीक है, तो भाई यहाँ पर संक्रामक और असंक्रामक, तो संक्रामक, संक्रामक में हम कह सकते हैं वो रोग जो एक जने से दूसरे जने में बहुत आसानी से फैल सकता है। ठीक, जो एक से दूसरे में फैल सकता है। ठीक है, जैसे कि हम एग्जाम्पल क्या लेते हैं, हम एग्जाम्पल ले सकते हैं भाई किसका, वायरस का एग्जाम्पल ले लो आप, है ना। तो वायरस से जितनी भी बीमारियां होती हैं वो क्या है भाई, वो संक्रमित है। ठीक है, यानी कि इन्फेक्शियस डिजीज है जो एक जने से दूसरे जने में आसानी से जा सकती है। जैसे कि कॉमन कोल्ड हो गया हमारा, हम्म, जो खांसी जुकाम होता है कि भाई अगर कोई खांस रहा है, ठीक है, तो उसने अपने मुंह पे हाथ नहीं रखा है, क्या होगा, उसके जो मुंह से जर्म्स निकलेंगे वो क्या होंगे भाई, सामने वाले के मुंह पे चले जाएंगे या हवा में आ जाएगा, और उसके आस पड़ोस से जो भी कोई बंदा निकलेगा क्या होगा, सांस लेगा, और वो सांस के थ्रू क्या होगा, शरीर के अंदर चला जाएगा। ठीक है, जैसे कि अगर हम कोविड का एग्जाम्पल लेते हैं तो कोविड क्या था, मैंने अभी बोला छुआछूत वाली थी भाई, खांसने से छूने से क्या हो रहा सब फैल रहा था। ठीक है, तो यहाँ पर हम विषाणु का एग्जाम्पल दे सकते हैं। एग्जाम्पल किसका दे सकते हैं, विषाणु का। ठीक है, कि विषाणु से जैसे कि क्या हुआ था, कोविड हुआ था। ठीक है, ये क्या है, विषाणु जनित रोग है। ठीक, चलो अगर हम असंक्रामक रोग में देखें तो ये क्या होता है, ये हमारे शरीर में जब होता है, ठीक है, ये क्या होता है, ये हमारे शरीर में तो होता है, ठीक है, लेकिन दूसरे में नहीं फैलता है, दूसरे में नहीं फैलता है, नहीं फैलता है। ठीक है, कि भाई ये सिर्फ किसी इंसान को सपोज करो कैंसर होता है, हम्म, कैंसर हो गया तो कैंसर हो गया तो क्या हुआ कि कैंसर क्या है कि ऐसा तो नहीं कि अगर किस कैंसर वाले बंदे ने किसी दूसरे को छू लिया तो उसको कैंसर हो जाएगा, ऐसा नहीं है। वहां क्या होता है, उसके बॉडी के अंदर इतने चेंजेस हो रहे होते हैं, सेल्स में म्यूटेशंस हो रहा होता है, तो इस वजह से वो सिर्फ उसके अंदर ही रह जाएगा, बाहर नहीं आएगा, क्योंकि सेल जो है सेल बॉडी से बाहर थोड़ी आ जाएगी, ले मैं तुझ पर जाके चिपक गई अब तुझे भी हो गया, ऐसा नहीं होता ना। तो इसका एग्जाम्पल हम क्या ले सकते हैं, कैंसर, कि भाई ये एक से दूसरे में नहीं फैलता है। ठीक है, एक से दूसरे में नहीं फैलता है।
तो ये तो हमारा हो गया रोगों के बारे में, ठीक है। चलो क्लियर यहाँ तक, फटाफट से थम्स अप दिखा दो कि आपको समझ में आ गया है, तो ताकि मुझे खुशी मिल जाए कि हाँ मेरे बच्चे क्या है, समझ गए हैं इसको। क्योंकि देखो बहुत आसान तरीके से, बहुत प्यार से समझाने की कोशिश कर रही हूँ, समझ में आ जाए आप लोगों को, मैं इतना ही चाहती हूँ, ठीक है। चलो, क्योंकि मैं सिर्फ आपको पढ़ाने के लिए नहीं पढ़ाती हूँ, मैं चाहती हूँ कि आप लोग जागरूक बनो चीज़ों के बारे में, ठीक है, अपने स्वास्थ्य के बारे में, अपने शरीर के बारे में, रोगों के बारे में, सब चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं भाई प्रभावित क्या है, स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक, ठीक है। अब ये जो हमारे स्वास्थ्य को कारक प्रभावित करेंगे, ठीक है, तो कैसे अल्टीमेटली मतलब हमारे शरीर में आएंगे ये, है ना, हमारे शरीर को तो ही प्रभावित करेंगे, तभी तो हमारा स्वास्थ्य खराब होगा, होगा। तो चलो देख लेते हैं भाई, जब ये क्या होता है हमारे शरीर के अंदर घुसते हैं कारक, तो क्या करते हैं भाई, कुछ ना कुछ रिएक्शन करते हैं हमारे शरीर में बदलाव लाने के लिए, हमें परेशान करने के लिए, ठीक है। तभी तो हमें पता चलता है कि कुछ तो हुआ है, कुछ तो गड़बड़ है दया, है ना, हमारा शरीर बोलता है, ठीक है। तो यहाँ पर चलो देखते हैं कि वो कारक कौन से हैं। तो अगर हम कारकों की बात करते हैं तो भाई तीन तरीके के कारक होते हैं, ठीक है। पहला क्या है, आनुवांशिक कारक, ठीक, पहला क्या हो गया, आनुवंशिक कारक हो गया है। दूसरे की अगर हम बात करें तो दूसरा क्या है, दूसरा हमारे पास क्या हो गया, संक्रमण हो गया है भाई, कि संक्रमण की वजह से भी होता है, ठीक है। अगर हम तीसरे की बात करें तो हमारी जीवन शैली आ जाती है उसमें, जीवन शैली, ठीक है। तो ये तीन वो चीजें हैं जो हमारे शरीर को क्या करती हैं, इफेक्ट करती हैं, डायरेक्टली कहो या इनडायरेक्टली कहो, करती जरूर हैं। चलो आगे बढ़ते हैं और इन तीनों के बारे में थोड़ा थोड़ा जल्दी से जान लेते हैं, क्योंकि हमें फ्लाइट को तेज भगाना है, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम क्या बात करते हैं, फिर आनुवंशिक के बारे में बात कर लेते हैं। चलो लाइन खींच लेते हैं, सीधी तो खींचती नहीं है, सीधी खींची है क्या, फिर भी बेटर है। चलो बात कर लेते हैं। सबसे पहले हमने क्या बोला, आनुवंशिक, ठीक है, आनुवंशिक यानी कि क्या, जो हमको क्या विरासत में मिल गई हैं चीजें, ठीक है, जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पास हो रही हैं, ठीक। दूसरा क्या बोलते हैं हम भाई, हमने संक्रमण बोला, संक्रमण बोला दूसरा हमने, ठीक है। और तीसरा क्या है, हमारी जीवन शैली, जीवन शैली, ठीक। तो ये तीन चीजें हैं जो क्या है भाई, स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारण है ये, ठीक है। इन कारणों को अच्छे से समझ लो, कारण बोलो कारक बोलो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम आनुवंशिक की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, जो विकार होता है यानी कि जो बीमारी होती है वो क्या करता है, जो जीन और क्रोमोसोम की असमानता के कारण होती है। जो जीन और क्रोमोसोम, क्रोमोसोम्स यानी कि गुणसूत्र, ठीक है, क्रोमोसोम यानी कि गुणसूत्र में क्या होती है, असमानता, असमानता के कारण होती है। क्या असमानता के कारण मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी हो जाती है, ठीक है, पीढ़ी दर पीढ़ी जाती है, ठीक है, पीढ़ी दर पीढ़ी क्या हो रही है, जा रही है, ठीक है। और क्या करती है, हमारे शरीर को प्रभावित कर देती है, ठीक। क्या करती है, शरीर को प्रभावित करती है, प्रभावित करती है, ठीक है। जैसे कि हम क्या कह सकते हैं, गुणसूत्रीय रोग कह सकते हैं, ठीक है। क्या बोला, गुणसूत्रीय रोग है ना, या मेंडल विकार क्या हो सकता है, गुणसूत्रीय रोग, ठीक है, मेंडल, मेंडलीय, अरे यार, या फिर क्या हो सकता है, हम्म, क्या बोला हमने, मेंडलीय, मेंडेलियन विकार, मेंडेलियन विकार हो गया, ठीक है, या डाउन सिंड्रोम हो गया, ठीक है। तो ये सब चीजें क्या है, ये हमारे आनुवंशिक विकारों में आती हैं। चलो इसके बाद बात करते हैं हम किसकी, इसके बाद हम कौन सा कलर उठाएं भाई जो अलग ही नजर आ जाए। चलो नहीं यार ग्रीन नहीं, रेड उठा लेते हैं। चलो फिर हम संक्रमण की बात करते हैं। अगर संक्रमण क्या होता है भाई, कि हमने क्या बोला कि जो एक से दूसरे को हो जाता है, है ना। तो संक्रमण में हम क्या बोलेंगे, वो यही यहाँ पर जो होते हैं अनेक रोगाणुओं के संपर्क में, के संपर्क में, आ, संपर्क से कई प्रकार के, या संपर्क में आने पर क्या होते हैं, कई प्रकार के, कई प्रकार के विकार या फिर रोग उत्पन्न हो जाते हैं, उत्पन्न हो जाते हैं, ठीक है। और जो क्या करते हैं, हमारे स्वास्थ्य पे बहुत ज्यादा असर डालते हैं, ठीक है। या हम लिख सकते हैं स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं। जो क्या करते हैं, स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं, प्रभावित करते हैं, ठीक है, या स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव डालते हैं, ऐसा भी कह सकते हैं, ठीक है। क्लियर ये भी है ना। चलो आगे अब जीवन शैली की बात करते हैं। जीवन शैली क्या होता है, हमारा लाइफ स्टाइल, हम कैसे जी रहे हैं। अगर हम जीवन शैली की बात करें तो आजकल हमारा लाइफ स्टाइल इतना खराब है, ऊट पटांग चीजें खानी है हमको, पिज्जा खाना है, मोमोज खाना है, बर्गर खाना है, ठीक है, और क्या खाना है, फ्रेंच फ्राइज खाने हैं, ठीक है। कहाँ खाना है, घर से बाहर का खाना है। हमें पता ही नहीं है कि भाई जहाँ ये चीजें बन रही हैं वहाँ साफ सुथरी हैं भी या नहीं है। गंद में खाना खाना है कि सामने से भाई धूल मिट्टी उड़ रही है फिर भी हम खा रहे हैं, या फिर late night late night parties करके आ रहे हैं, आके खा के सो जा रहे हैं, बारह बजे सो रहे हैं, एक बजे दो बजे सो रहे हैं। उससे क्या होता है भाई, हमारे शरीर पे इफेक्ट पड़ता है, इन सारी चीज़ों का इफेक्ट पड़ता है, बुरी बुरा इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। क्योंकि हमारे शरीर को एक प्रॉपर तरीका चाहिए खाने पीने का, सोने का, रहने का, ठीक है। और आप सब ये चीज़ें टाइम पे नहीं करोगे तो क्या होगा भाई, शरीर को थकान महसूस होगी, चाहे वो फिजिकली हो या मेंटली हो। और जब ये भी ठीक नहीं होगा तो इमोशनली भी हम क्या हो जाएंगे, थक जाएंगे, ठीक है। तो जीवन शैली के बारे में यानी कि लाइफ स्टाइल के बारे में चलो थोड़ा सा जान लेते हैं। हम क्या बात करेंगे इसके बारे में, जीवन शैली क्या है हमारे रहने के और अरे रहने के तौर तरीके, रहने के तौर तरीके क्या हैं, जीवन शैली में आते हैं। जहां पर क्या होता है, हमारा खाना पीना या हमारा खान पान बोल सकते हैं, हमारा विश्राम करने का समय, ठीक है, और मानसिक तनाव बोल सकते हैं, ठीक है, एक्सेट्रा इसमें क्या होते हैं, आते हैं, ठीक है। और इन अ, इनकी अनियमितता के कारण, और इनकी अनियमितता के कारण, हम्म, क्या हो गया, अनियमितता, अनियमितता के कारण क्या होता है, मानव स्वास्थ्य खराब होता है, मानव स्वास्थ्य खराब होता है, ठीक है। तो बेसिकली ये वो तीन चीजें हैं, तीन कारक हैं, तीन कारण हैं जिसकी जो क्या करते हैं, हमारे स्वास्थ्य को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्रभावित करते हैं। क्लियर? बिल्कुल आया समझ में? डाउट मत रखना किसी भी चीज में, ठीक है। चलो आगे बढ़े। हाँ चलो फटाफट से थम्स अप दिखा दो कि हाँ समझ में आ गया है, मैम इतनी मेहनत कर रही है, आपको बता रही है, इतने प्यार से पढ़ा रही है, ठीक है। फटाफट से थम्स अप दिखाओ। चलो चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हम्म, मानव में सामान्य रोगों के बारे में अगर हम बात करते हैं, अगर हम रोगों के बारे में बात करते हैं ना भाई, तो क्या होता है, <coughs> सॉरी, मानव में क्या होता है, अनेक प्रकार के रोग होते हैं, अनेक प्रकार के, ठीक है। क्या होते हैं? अनेक प्रकार के रोग होते हैं, ठीक है। ओ जी, हम लेते हैं कि अनेक प्रकार के रोग होते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या है भाई, ये उत्पन्न होते हैं, ठीक है, ये मिले हुए नहीं है, मतलब कई प्रकार के जो होते हैं रोग मिले हुए होते हैं कि हाँ ठीक है पैदाइशी मिल गए हैं, ठीक है, लेकिन वो भी उत्पन्न तो हो रहे हैं ना, क्या ठीक है, ये भी क्या हो रहे हैं, उत्पन्न तो हो रहे हैं ना, कहीं ना कहीं से भी, चाहे कैसे भी मिले, पर ये उत्पन्न हो रहे हैं, ये पैदा हो रहे हैं, ठीक है। और क्या होता है कि भाई इन रोगों को उत्पन्न करने वाले जो कारक होते हैं, ठीक है, इन रोगों को उत्पन्न करने वाले करने वाले जो कारक होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, जो उत्पन्न करते हैं इनको, उनको हम बोलते हैं रोगाणु, रोगाणु बोलते हैं, ठीक है। वो क्या हुए, रोगाणु है। अब रोगाणु कैसे हुए, जैसे कि चलो एग्जाम्पल लिख लेते हैं, कैसा हो गया भाई, विषाणु हो गया, ठीक है, जीवाणु हो गया, ठीक है, प्रोटोजोआ हो गया, प्रोटोजोआ, ठीक, उसके बाद कौन हो गया भाई, कृमि हो गए, ठीक है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत लंबी लिस्ट है, ठीक है। तो ये क्या है भाई, ये कुछ सामान्य रोग हैं जिनके बारे में हम क्या करेंगे, अब थोड़ा स्लोली स्लोली पढ़ेंगे, ठीक है, ओके। पढ़ना शुरू करें। बताओ क्लास में मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है, साफ साफ बताना, अच्छा लग रहा है है ना? कितनी सारी चीजें हैं जो यहाँ पे आपको जानकारी मिलेगी, अभी तो थोड़ी बहुत मिली है, अभी और मिलेगी इस चैप्टर में, तो इस चैप्टर को समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। फिर क्या है, जब चीजें आप समझ जाओगे ना तो अपने घर में अपने मम्मी पापा को भी समझा सकते हो कि देखो ऐसे मत करो, इससे ऐसे हो जाएगा, या ऐसे मत करो इससे ऐसे हो जाएगा, या फिर ये जो ऐसा हो गया है तो ऐसा कर लेते हैं तो ठीक हो जाएगा, ठीक है ना। तो क्या है कि आप समझा सकते हो सबको। चलो फिर इनके बारे में एक एक करके जानते हैं, इन सब के बारे में।
ठीक है, कि ये जो रोग पैदा करते हैं रोगाणु है कि यार ये क्या क्या है, ये कहाँ से आते हैं ऐसे लोग, पर ये लोग नहीं है, ये क्या है, ये रोगाणु है। कहाँ से आते हैं ऐसे रोगाणु हैं? लप्पू से रोगाणु है, लेकिन फैलाते बहुत कुछ है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जीवाणु जनित रोग, यानी कि जो जीवाणुओं से होते हैं, ठीक है, जीवाणु जनित रोग, ठीक है, कि जीवाणुओं से कौन कौन से रोग होते हैं। अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास आता है भाई, हमारी लिस्ट में शामिल है टाइफाइड, ठीक है, टाइफाइड आता है। क्या आ गया? टाइफाइड, ठीक है। अगर हम टाइफाइड की बात करते हैं, अच्छा इसको समझने से पहले ना एक और चीज समझो। यहाँ पर दो चीजें होती हैं, एक होता है कारक और एक होता है वाहक। तो कारक क्या होता है और वाहक क्या होता है, कौन बता सकता है मुझे? जल्दी से बता दो, कौन बता सकता है कारक और वाहक में क्या अंतर है? चलो जिनको पता है वो कमेंट में बताओ, जिनको नहीं पता है उनको मैं बता देती हूँ कि कारक होता है भाई कि किसी की वजह से होना कुछ काम, ठीक है, किसी की वजह से होना। और वाहक क्या होता है कि वो जो चीज हो गई है उसको आगे लेके कौन जा रहा है। तो हम यहाँ टाइफाइड की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो टाइफाइड का कारक कौन है? अगर हम इसके कारक की बात करते हैं तो ये क्या है, जीवाणु जनित रोग है, ठीक है। हमने क्या बोला, ये जीवाणु जनित रोग है, ठीक है, जो किसकी वजह से होता है? सैल्मोनेला। किसकी वजह से हो रहा है ये? सैल्मोनेला टाइफी, टाइफी, ठीक है। तो ये क्या है, इसका कारक है, ठीक है, इसकी वजह से हो रहा है ये, ठीक है। ये सैल्मोनेला टाइफी क्या है, इसका कारक है जिसकी वजह से टाइफाइड हो रहा है। लेकिन अगर मैं इसके वाहक की बात कर रही हूँ कि भाई रोग वाहक क्या है, ठीक है, कि रोग वाहक की अगर मैं बात करती हूँ, मैंने अभी दो चीजें बोली ना, कारक और वाहक। तो कारक तो हमें पता चल गया सैल्मोनेला टाइफी है। अगर मैं इसके वाहक की बात कर रही हूँ कि बीमारी हो गई है पर ये हुई कैसे है, इसको बीमारी को लेके कौन आया है, तो भाई इस बीमारी को लेके कौन आता है, दूषित जल, दूषित जल और भोजन, ठीक है, ये क्या है, इसका वाहक है, इसको लेके जाता है, ठीक है। चलो इसके बाद अगर मैं बोलूं कि भाई क्या बोलूं कि कौन सा अंग इससे प्रभावित होता है हमारे शरीर में, ठीक है, तो प्रभावित अंग कौन सा है जो, जो इसकी वजह से होता है? तो भाई छोटी आंत, छोटी आंत, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन बोलते हैं, ठीक है, छोटी आंत यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है, और आमाशय यानी कि स्टमक, ठीक है, ओके। चलो अगर मैं इसके लक्षणों की बात करूं अब कि भाई लक्षण क्या है, पता कैसे चलेंगे आपको कि हाँ आपको टाइफाइड हो गया है, ठीक है। तो लक्षणों में सबसे पहले क्या आ जाता है भाई, सबसे पहले लंबे समय तक, लंबे समय तक बुखार, अरे क्या लिख रही हूँ, खुबार लिख रही हूं मैं, बताओ, बुखार आता है इसमें, ठीक है। फिर क्या होता है, जो आमाशय भित्ति होती है यानी कि जो हमारे स्टमक की वॉल होती है वह स्वेलिंग हो जाती है यानी कि सूजन हो जाती है, ठीक है। जो आमाशय भित्ति है यानी कि वॉल है, क्या आती है वहां, सूजन आ जाती है वहां पर, ठीक है। क्या आती है, सूजन, और क्या होता है, दर्द रहता है, ठीक है। फिर क्या होता है, इसमें अपच हो जाती है, क्या होती है, अपच हो जाती है, अपच हो जाती है इसमें, ठीक है। और क्या बोल सकते हैं इसमें हम, आ, कमजोरी भी होती है, है? कमजोरी हो गई, सिर दर्द हो गया, ठीक है, जैसी प्रॉब्लम्स यहाँ पर आती हैं। और कभी-कभी जब ज्यादा स्थिति गंभीर हो जाती है, जब स्थिति ज्यादा गंभीर हो जाती है तो क्या होता है, जो हमारी छोटी आंत होती है यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, उसमें क्या होता है, छेद हो जाता है, ठीक है। क्या होता है वहां पे, आ, हाँ हाँ आगे लिख देते हैं, चलो। जब स्थिति क्या होती है, देखो स्टार मार्क करके लिख रही हूँ, ठीक है। जब स्थिति क्या होती है, बहुत ज्यादा खराब हो जाती है, बहुत ज्यादा खराब हो जाती है, तो क्या होता है भाई, जो हमारी आंत होती है, ठीक है, जो हमारी आंत होती है उसमें छेद बन जाता है, छेद बन जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, व्यक्ति की, व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। आ, हाँ, क्या कर रहे हैं बेटा हम, मृत्यु हो जाती है। ठीक है, तो इसमें ये होता है। ओके, चलो यहाँ पर एक और चीज भाई कि यहाँ पर इसका पता लगाने के लिए क्या होता है, विडाल टेस्ट होता है। ठीक है, विडाल टेस्ट होता है जिससे पता लगाया जाता है विडाल टेस्ट के द्वारा कि भाई क्या है, आपको टाइफाइड है या नहीं है। लेकिन इसके उपचारों की अगर हम बात करते हैं, इसके उपचार की अगर बात करते हैं तो उपचार में क्या है कि डॉक्टर द्वारा क्या होता है, विडाल टेस्ट बोला जाता है कि विडाल टेस्ट करो, ठीक है, जिससे कि रोग की पहचान होती है, रोग की पहचान होती है, ठीक, रोग की क्या हो रही है पहचान। फिर क्या होता है, मेडिसिन दी जाती है उसको, ठीक है, मेडिसिन दी जाती है और इस तरीके से रोगी का उपचार किया जाता है, उपचारित किया जाता है उसको। ठीक है, तो ये था हमारा किसके, टाइफाइड के बारे में। चलो दूसरा क्या आता है हमारे पास, दूसरा हमारे पास आता है, कौन सा आता है, निमोनिया। ठीक है, दूसरा क्या आया, निमोनिया। अगर हम निमोनिया की बात करते हैं तो निमोनिया किससे होता है, इसका वाहक कौन है, हाँ इसका वाहक कौन है, तो निमोनिया का वाहक कौन है भाई, स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी। ठीक है, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी, ये क्या है, इसका वाहक है। लेकिन अगर मैं इसके कारक की बात बोलूं कि भाई रोग कारक कौन है इसका, जैसे कि हमने पहले बात करी रोग कारक की, तो इसका रोग कारक कौन है, तो इसका रोग कारक है भाई संक्रमित द्वारा, संक्रमित व्यक्ति द्वारा किसमें, खांसने या छींकने से। ठीक है, संक्रमित व्यक्ति ने क्या किया, खांस दिया या छींक दिया, तो क्या हुआ, सामने वाला कोई गुजरा वहां से या कोई खड़ा था, ठीक है, छींका कैसे कि भाई उसने हैंकी यूज नहीं किया, हाथ नहीं रखा, उन्हें ऐसे ही छींक दिया, आछू आछू करके छींक दिया उसने। अब जब मुंह से उसके जर्म्स निकले हैं, नाक से जर्म्स निकले हैं, तो सामने वाले जाके वो चिपक गए, चिपक गए तो उन्होंने भी उसको परेशान कर दिया। ठीक, ठीक है। अब अगर इसके मैं प्रभावित अंग बोलूं कि भाई जिसको हो गया है तो कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो भाई अंग यहाँ पर प्रभावित होता है कौन सा, फेफड़े, यानी कि फेफड़े, फेफड़ों को प्रभावित करता है ये, ठीक है। और श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है ये, ठीक है, क्योंकि दोनों ही चीजें सांस के थ्रू अंदर जा रहा है तो हमारे लंग्स को और हमारे श्वसन तंत्र यानी कि हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को ये इफेक्ट करेगा, ठीक है। चलो फिर अगर लक्षण की बात करती हूँ तो लक्षण क्या आएंगे इसमें? सबसे पहले तो वही बुखार आ जाता है जो सबसे इजी है, सबसे पहले यही आता है, ठीक है। सिर दर्द रहता है, देखो सिर दर्द तो कॉमन है, ठीक है, बुखार भी कॉमन है। फिर खांसी आना, खांसी आना, ठीक है, सांस लेने में दिक्कत होना, ठीक, सांस लेने में परेशानी, ठीक है, ये सारी चीजें इसमें आती हैं। लेकिन बच्चा कभी-कभी क्या होता है ना बेटा कि स्थिति बहुत जब गंभीर हो जाती है, ठीक है, स्थिति बहुत गंभीर हो जाती है तो क्या होता है, होठ जो होते हैं, होठ जो होते हैं वो नीले पड़ जाते हैं, नीले पड़ जाते हैं, ठीक है, जब इसको हम टाइम पे क्योर नहीं करते हैं, इसका ख्याल नहीं रखते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा निमोनिया, ठीक। अब इसके बाद निमोनिया यहाँ तक सबको क्लियर है। निमोनिया भी क्या है, जीवाणु जनित रोग है, देखो ऊपर ही लिखा हुआ है, कंफ्यूजन नहीं रखना बिल्कुल, ठीक है। इसके बाद जो हम बात करेंगे एक बहुत ही खतरनाक सी बीमारी के बारे में बात करने जा रहे हैं, जो कि आप इसको देख सकते हो, ठीक है। देखो इसको देखो, ये क्या कर रहा है, मच्छर खून चूस रहा है। अब इस वीडियो को देख के आप अच्छे से समझ गए होंगे कि एक्चुअली में मैं क्या बात करने जा रही हूँ। मैं बात करने जा रही हूँ मलेरिया के बारे में। मलेरिया क्या है, बहुत ही खतरनाक बीमारी है भाई, हम सभी को क्या है इससे सावधान रहने की बहुत बहुत ज़रूरत है। नहीं सावधान रहेंगे तो कहाँ चला गया ये मलेरिया का वाहक है, अरे मेरे तो बालों से ही हिल गया। तो ये क्या है, बहुत खतरनाक है भाई, इसका ध्यान रखना है, ठीक है, जिसके बारे में हम बहुत विस्तार में पूरी डिटेल में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो अगर मैं इसके मलेरिया की बात करती हूँ तो इसका रोग कारक कौन है? हाँ, इसका रोग कारक कौन है? ये मलेरिया क्या है, सबसे पहले तो ये जानो, ये प्रोटोजोआ जनित रोग है, प्रोटोजोआ जनित रोग है ये, ठीक है। और ये होता किसकी वजह से है? ये होता है भाई प्लाज्मोडियम की वजह से, ठीक है। अब ये प्लाज्मोडियम क्या है, कहाँ से आता है, क्या रोल है, ठीक है, क्या सब है, इसके बारे में हम बात करेंगे। अब ये क्या कर रहा है मच्छर, देखो इंसान का खून चूस रहा है, ये जो लाल पार्ट दिख रहा है इसका क्या है, ये खून है। देखो इसके अंदर कितना भयंकर तरीके से, और देखो खून चूस के कितने आराम से उड़ गया है ये, है ना। हम्म चलो फिर इसी बात पे जो है मच्छर का नाम लेके मलेरिया के बारे में जानते हैं, ठीक है। चलो तो भाई मलेरिया जो होता है इसका रोग कारक क्या है? सबसे पहली बात है जो मलेरिया है वो क्या है, प्रोटोजोआ जनित रोग होता है। ये क्या है, प्रोटोजोआ जनित रोग है ये, ठीक है। ये किससे हो रहा है, प्रोटोजोआ जनित रोग है ये, ठीक है। चलो किसकी वजह से होता है, यहाँ भाई प्लाज्मोडियम है एक चीज, ठीक है, प्लाज्मोडियम की वजह से। बहुत ही खतरनाक चीज है ये प्लाज्मोडियम। ये प्लाज्मोडियम क्या होता है यहाँ पर, ये होता है यहाँ पर संक्रामक अवस्था में, संक्रामक अवस्था में होता है, ठीक है। चलो इसके बाद हम बात करते हैं भाई कि चलो ठीक है, ये तो कारक है इसका प्लाज्मोडियम, ठीक है। प्लाज्मोडियम क्या है, कारक है इसका, लेकिन इसका वाहक कौन है? तो भाई हम रोग वाहक की अगर बात करते हैं कि इसका रोग वाहक कौन है, तो भाई वो है मादा एनाफिलीज, एनाफिलीज मच्छर, ठीक है। मादा एनाफिलीज मच्छर क्या है, इसकी रोग कारक है, ठीक है। अब ये जो है क्या करेगा, मच्छर जब काटता है, मादा एनाफिलीज मच्छर जब काटेगा तो क्या होगा कि दो से तीन हफ्ते बाद ये अपने आप को क्या करेगा, जब बदलना शुरू करता है, ठीक है, तब पता चलता है कि हमारे शरीर में कुछ ना कुछ दिक्कत तो हो रही है, दो से तीन हफ्ते बाद, ठीक है। तब क्या होगा आगे चल के दो से तीन हफ्ते बाद ये क्या करेगा, कहाँ गए, कौन सा कलर उठाएं, हम्म, ये काटेगा और एंटर करेगा कहाँ पे, इंसान अपने लीवर में, ठीक है, यकृत में, ठीक है। चलो अब बात करते हैं भाई जब रोग वाहक हो गया कि कौन से अंग को ये प्रभावित करेगा, प्रभावित अंग। तो अगर हम प्रभावित अंग की बात करते हैं तो ये दो जगह प्रभावित करता है, एक यकृत यानी कि लीवर, ठीक है, यकृत यानी कि लीवर, और दूसरा क्या हो गया हमारा आरबीसी, और आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल, ठीक है। तो यहां पर ये इसका प्रभावित अंग हो गया। चलो ठीक है, लेकिन अगर इसके जीवन चक्र की बात करते हैं, ठीक है, अच्छा जीवन चक्र, चलो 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 ठीक है, अभी जीवन चक्र की बात कर लेते हैं। इसकी जीवन चक्र की अगर हम बात करते हैं तो जीवन चक्र क्या है भाई इसका, दो चीजों में जा रहा है जीवन चक्र। एक क्या है प्राइमरी होस्ट, ठीक है, जो कहाँ होता है, प्राइमरी होस्ट, ये क्या है भाई, ये फीमेल में हो रहा है, मतलब मादा के अंदर। और एक क्या है, सेकेंडरी होस्ट हो जाता है, ठीक है, यानी कि क्या हो गया भाई, ये मनुष्य में हो गया, मनुष्य में हो गया, ठीक है। मनुष्य में क्या करता है ये, अलैंगिक जनन करते हैं, अलैंगिक जनन करते हैं मनुष्य के अंदर, ठीक है, अलैंगिक जनन किया इन्होंने मनुष्य के अंदर। अब ये जो प्लाज्मोडियम के हम जीवन चक्र की बात कर रहे हैं, प्लाज्मोडियम के जीवन चक्र की बात कर रहे हैं, तो ये जो प्लाज्मोडियम है यहाँ पर क्या है, जो लैंगिक जनन है वो प्राथमिक पोष होता है, यानी कि ये जो मादा है ये क्या है, प्राथमिक पोष, ठीक है, कहाँ हो रहा है ये, मादा के शरीर में हो रहा है, मादा यानी कि फीमेल के शरीर में हो रहा है। और जो सेकेंडरी हो रहा है यानी कि अलैंगिक जनन हो रहा है वो मनुष्य के शरीर में हो रहा है, ठीक है। यहाँ तक चलो आगे बढ़ते हैं। फिर हम देखते हैं कि भाई रोग को फैलाने के लिए कौन-कौन सी जातियां मतलब कौन-कौन सी जाति हैं जो रोग को फैलाती हैं। अगर हम बात करते हैं तो जातियां कौन सी हैं भाई, जातियों के बारे में देख लेते हैं, ठीक है। जाति क्या है, सबसे पहले हमारे पास क्या है, प्लाज प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम क्या है, वाइवेक्स, ठीक है, वाइवेक्स। दूसरा क्या है, प्लाज्मोडियम मलेरी। तीसरा क्या है, प्लाज्मोडियम अवेली। और चौथा क्या है, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरस, ठीक है। तो ये जो है फैल्सीपेरस, ये क्या है, सबसे गंभीर रोग यही फैलाता है, सबसे गंभीर रोग यही फैलाता है, ठीक है। क्या करता है, यही फैलाता है, ठीक है। तो ये था हमारा मलेरिया के बारे में। इसके लक्षण क्या होंगे, अगर हम लक्षणों की बात करते हैं तो लक्षण आ जाओ, चलो अगर हम लक्षण देखें इसके तो लक्षण क्या है भाई, क्या लक्षण क्या होंगे इसके, हम्म जल्दी जल्दी बताओ लक्षण क्या होंगे। लक्षण है इसके बुखार आना, जो सबसे कॉमन है, बुखार आना, ठीक है। और क्या क्या हो सकता है इसके बाद, बुखार आने के बाद और क्या क्या हो सकता है भाई, हम्म जल्दी जल्दी बताओ क्या क्या हो सकता है भाई। बुखार आने के बाद क्या है, वॉमिटिंग आना हो सकता है, शरीर में कमजोरी आना हो सकता है, ठीक है। और क्या है, हम्म और भी बहुत सारे ऐसे लक्षण हैं जो हमको देखने को मिल जाते हैं, ये सब तो कॉमन लक्षण है, है ना। चलो, और असर कहाँ डालता है ये हमने बात कर ली थी कि भाई प्रभावित अंग क्या है हमारे, तो प्रभावित अंग क्या है, लीवर है और क्या है, आरबीसी है। चलो अब हम बात करते हैं भाई इसके जीवन चक्र के बारे में कि इसका जीवन चक्र कैसे चलता है। तो प्लाज्मोडियम के जीवन चक्र की बात करें तो हमने क्या बोला कि ये दो चक्रों में होता है, दो चक्रों में होता है कि कैसे भाई, एक किसमें होता है, मादा एनाफिलीज, ठीक है, और दूसरा मनुष्य, ये दो में हो गया, ठीक है। अब अगर मैं कहूं कि अगर कोई मच्छर है, सपोज अगर कोई मच्छर है, ठीक है, हम्म, चलो यहां समझाती हूँ, हम्म, यहाँ कहती हूँ कि ये क्या है, एक मच्छर है। इस मच्छर ने क्या किया, इस मच्छर ने किसी व्यक्ति को काटा, लो जी काट लिया, मच्छर ने व्यक्ति को काट लिया। अब जब काटा है तो ये क्या करेगा, जब ये काटेगा तो उसका क्या है कि भाई जो जिसने काटा है तो वो कहाँ जाएगा, तो वो पहुंचेगा यहाँ पे, काटने पे स्पोरोजोइट बनेगा, स्पोरोजोइट। और ये स्पोरोजोइट कहाँ जाएगा, ये जाएगा मनुष्य, मनुष्य के, मनुष्य के यकृत में, ठीक है। और क्या कहलाएगा वो वहां पे, शिजोइट, ठीक है, क्या कहलाएगा, शिजोइट कहलाएगा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद क्या होगा भाई, है उसके बाद ये यहाँ से क्या होगा, यकृत कोशिकाएं जो होती हैं, यकृत जो कोशिकाएं होती हैं, कोशिका में क्या करेगा ये, अलैंगिक रूप से, अलैंगिक, हम्म, अलैंगिक, अलैंगिक रूप से जनन करेगा, ठीक है, जनन करेगा। मतलब यहाँ पे क्या करेगा, जो कोशिका होगी ना, उस कोशिका को ये क्या करेगा, वहां पे फोड़ देगा, ठीक है, यकृत में, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या करेगा, लगभग ये जो शिजोइट है, चलो इसका डायग्राम मैं दिखाती हूँ शिजोइट का कैसे बनाना है। इस तरीके से लीवर के अंदर क्या होता है, ये शिजोइट यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है, क्या है, यहाँ पर पाए जाते हैं। और यहाँ पे क्या बनता है फिर, ये यहाँ पर बनता है मीजोजोइट, हाँ जी, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर कौन सी अवस्था बनेगी, यहाँ पर बनेगी भाई कौन सी, मिजोइट, ठीक है, मिजोइट प्रवस्था बनेगी यहाँ पर, ठीक है। ये क्या हुई आपकी मिजोइट प्रवस्था यहाँ पर बन जाएगी। अब क्या होगा, हमने क्या बोला कि जो यकृत कोशिकाओं में यहाँ पर ये अलैंगिक रूप से जनन करेंगे, ठीक है। जब ये यहाँ पर जनन करेंगे तो फिर क्या होगा भाई, ये क्या करेंगे, यहाँ पर क्या होगा, ये कोशिकाएं फट जाएंगी, ठीक है। यहाँ पर ये जो कोशिकाएं थी, ठीक है, यकृत के अंदर, ये क्या होंगी, फट जाएंगी, फट जाएंगी, ठीक है। ध्यान से देखो, इस चीज को समझना, बिल्कुल भी कंफ्यूजन मत रखना। यहाँ पर क्या होगा कि भाई यकृत कोशिकाओं में ये अलैंगिक रूप से जब जनन करने लगेंगे ना, तो जब करेंगे तो एक टाइम के बाद क्या होगा, वो जो कोशिकाएं उसके अंदर मौजूद होंगी वो फट जाएंगी, ठीक है। और जब ये कोशिकाएं फट जाएंगी तो क्या होगा, फट जाएंगी तो ये क्या होगा भाई, ये बाहर आ जाएंगी, ठीक है, ये बाहर आ जाएंगी और कहाँ पे, ये परजीवी के, परजीवी के आरबीसी में क्या हो जाएंगी, पहुंच जाएंगी और वहां पे फिर अलैंगिक रूप से क्या करेंगी, जनन करेंगी वहां पर, ठीक है। कहाँ करेंगी, परजीवी के आरबीसी में जाके अलैंगिक रूप से जनन कर देंगी, ठीक है। कैसे करेंगी, चलो दिखाती हूं मैं आपको कि भाई ये क्या है, ये आरबीसी है हमारी, ठीक है, ये वेन है हमारी, वेन के अंदर क्या होती है, आरबीसी होती है। ये लो जी, ये हमारी आरबीसी आ गई वेन के अंदर, ठीक है। रक्त वाहिका है ये, ठीक है, ये क्या है, रक्त वाहिका, रक्त वाहिका। इसके अंदर क्या है ये, ये है हमारी आरबीसी। अब ये जो मीजोइड प्रवस्था थी, ये जब यहाँ पर फट जाएंगी तो ये कहाँ पहुंच रही है, हमारी आरबीसी में पहुंच रही है, ठीक है। तो ये कहाँ पहुंचेगी, हमारी आरबीसी में पहुंच गई है। और आरबीसी में पहुंच के क्या करेगी भाई, ये वहां पर एक रिंग फॉर्म की स्ट्रक्चर बना लेगी, इसके अंदर एक रिंग जैसा स्ट्रक्चर बना लेगी, रिंग जैसा स्ट्रक्चर बना लेगी, ठीक है, रिंग जैसा स्ट्रक्चर ये यहाँ पर बना लेगी, ठीक है। फिर हमने बोला जब रिंग जैसा स्ट्रक्चर बना रही है तो वहां पर ये अलैंगिक रूप से जनन करेगी और फिर क्या होगा, फट जाएगी। तो ये यहाँ पर फट जाएगी तो इसके फटने से क्या होगा भाई, नहीं पहले जो स्ट्रक्चर बनाया है ना, ये स्ट्रक्चर क्या कहलाएगा, ये स्ट्रक्चर कहलाएगा ट्रोफो ट्रोफोजॉइट, ठीक है, ट्रोफोजॉइट क्या होगी, अवस्था, ये जो रिंग स्ट्रक्चर था ये क्या कहलाएगा, ट्रोफोजोइट अवस्था कहलाएगा ये, ठीक है। चलो अब क्या होगा कि एक टाइम के बाद क्या होगा, ये क्या करेगा, एक क्या करेगा, लिक्विड सिक्रीट करेगा। ये क्या करेगा, एक लिक्विड सिक्रीट करेगा। ये जो लिक्विड सिक्रीट होगा, जल्दी जल्दी मुझे कमेंट में बताओ कि ये सिक्रीट जो हुआ ये क्या कहलाएगा। और जिनको नहीं पता है उनको मैं बता दूं कि ये कहलाएगा भाई हीमो ज्वाइन। अरे क्या कहलाया ये, हीमो ज्वाइन, ठीक है, ये कहलाया हमारा हीमो ज्वाइन, जो क्या होगा, सीधे ब्लड में मिल जाता है, है ना, ये ब्लड में आता है, ठीक है। और जैसे ही ये रिलीज होता है, जैसे ही ये रिलीज हो गया, तुरंत क्या होता है, हमारी बॉडी में फीवर आने लग जाता है, जिसकी वजह से फीवर आ जाता है, ठीक है। तब हमको पता चलता है कि अच्छा अब कुछ हमारी बॉडी में बदलाव हो रहा है, ठीक है। इसके बाद क्या होगा कि ठीक है, ये हमारे ब्लड में आ गया, ठीक। इसके बाद मैं कहती हूँ कि फिर से जब ये जो है हमारे ब्लड में आ गया, ठीक है, यहाँ पर जब ये आ गया है, फिर क्या होगा, ये किसी किसी ह्यूमन के ब्लड में है, ठीक है, ह्यूमन के ब्लड में है। अब जब ये ह्यूमन के ब्लड में है, यहाँ पर क्या होता है, फिर से कोई मच्छर आता है, ठीक है, मच्छर आएगा, फिर से काटेगा। अब इसके अंदर क्या था भाई, काटने पे ये इसका खून चूसेगा जब मच्छर, ठीक है, तो उसके खून में क्या मिल जाएगा इनको, अब इसके खून में क्या मिल जाएगा, हम जानते हैं कि यहाँ पर युग्मकोद्भिद, युग्मकोद्भिद प्रवस्था है, युग्मकोद्भिद प्रवस्था, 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 युग्मकोद्भिद प्रवस्था है यहाँ पर, जिसका मतलब है कि भाई नर और मादा दोनों बने हैं, ठीक है। उसके जो वहां पे नर और मादा दोनों बन गए क्योंकि युग्मकोद्भिद प्रवस्था वहां पर अब आ गई है, ठीक है। किसमें आ गई है, किसमें आ गई है, ह्यूमन आरबीसी में, यानी कि मनुष्य के आरबीसी में, ठीक है। मनुष्य के आरबीसी में क्या था भाई, ये युग्मकोद्भिद प्रवस्था, यानी कि नर और मादा दोनों युग्मक बने हैं। अब क्या होगा, जब ये मच्छर क्या करेगा, खून चूसेगा किसी के शरीर से, तो यहाँ से क्या होगा कि उसके खून में ये क्या होंगे, चूसने पर क्या होगा, जो मच्छर चूसेगा तो ये भी चूसने के साथ, जब खून में है तो खून के साथ साथ ये भी जाएगा, किसके अंदर, मच्छर के अंदर, तो ये भी जाएगा, तो मच्छर के अंदर फिर से पहुंच जाएगा, जहां पर क्या होगा, मच्छर के अंदर लैंगिक जनन होगा, लैंगिक जनन होगा मच्छर के अंदर, ठीक है, कि भाई नर और मादा जो है दोनों जब वहां पहुंच जाएंगे तो मच्छर के अंदर लैंगिक जनन होगा। फिर से क्या करेगा वो अपनी लार ग्रंथि में फिर से जो है वो क्या करेगा भाई, प्लाज्मोडियम बनाएगा, कारक बनाएगा। वो फिर क्या होगा कि भाई वो फिर से किसी को काटेगा, फिर से उसके अंदर वो प्लाज्मोडियम छोड़ देगा, फिर ये पूरा साइकिल वहां पे चालू हो जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर ये पूरा खेल हो रहा है, ठीक है, ओके। अब किसी को कोई डाउट है कि यहाँ पर क्या हुआ है, है? जल्दी बताओ, किसी को कोई डाउट? फिर से समझना है एक बार, तो फिर से समझ लेते हैं। चलो देख लेते हैं कि कोई मच्छर है, किसी मच्छर ने किसी को, इन मनुष्य को काटा, काटने पे क्या हुआ कि मनुष्य के अंदर ये जो वहां पे स्पोरोजोइट बने, ठीक है, स्पोरोजोइट कहाँ होते हैं भाई? ये स्पोरोजोइट होते हैं लार ग्रंथि में, लार ग्रंथि में होते हैं, किसके? मच्छर के, ठीक है, मच्छर की लार ग्रंथि में होते हैं, ठीक है, जो एक संक्रामक अवस्था होती है। ये कहाँ पहुंच गए? ये पहुंच गए मनुष्य के यकृत में, जहां पे क्या बना? शिजोइड बना, शिजोइड बना। फिर यहाँ पर क्या होगा, यकृत कोशिकाओं में अलैंगिक रूप से ये जनन कर लेंगे, ठीक है, यहाँ पर ये मीजोजोइट अवस्था में पहुंच जाएंगे इसके लीवर में, ठीक है। फिर क्या होगा, जनन के बाद ये कोशिका फट जाएंगी, फटने के बाद ये आरबीसी में पहुंचेंगी, वहां पर फिर से अलैंगिक जनन करेंगे, ठीक है, और कहाँ पहुंच जाएंगे डायरेक्टली, किसमें, रक्त वाहिनी में पहुंच जाएंगे। फिर वहां से जब ये आरबीसी के अंदर पहुंचते हैं तो वहां पर ये जाके शेप चेंज कर लेते हैं और भाई रिंग जैसी संरचना बना लेते हैं, जहां पे क्या होता है, ट्रोपोजोइट अवस्था कहलाती है। क्या कहलाएगी? ट्रोपोजोइट अवस्था कहलाएगी। अब क्या होगा, कुछ टाइम बाद ये ट्रोपोजोइट अवस्था फट जाएगी, नहीं यहाँ से क्या होगा, हाँ, कि एक लिक्विड सिक्रीट होगा, ठीक है, वो जो लिक्विड सिक्रीट होगा उनके फटने पे वो हीमोजोइन कहलाएगा, ठीक है। और जैसे ही ये ब्लड में मिल जाता है, रिलीज होता है, मिल जाता है, वैसे ही फीवर आ जाता है इंसान को, ठीक है। अब जब उसके अंदर ये सारी चीजें चल रही हैं, ऐसे में कोई फिर से आके मच्छर उसको काट ले, ठीक है, ब्लड में जो सब कुछ मिल गया है, ठीक है, तो मच्छर फिर से इसको काटेगा तो क्या होगा, हमें पता है कि वहां पर अंदर जो है युग्मकोद्भिद प्रवस्था चल रही है, यानी कि नर और मादा दोनों युग्मक बन चुके हैं अलैंगिक जनन से, ठीक है, कहाँ पर, ह्यूमन की आरबीसी में, यानी मनुष्य की आरबीसी में। तो फिर जैसे ही ब्लड को चूसेगा मच्छर, जैसे ही ब्लड को चूसेगा मच्छर, तो ये जो प्रवस्था थी उस मच्छर के चूसने से मनुष्य के शरीर से थोड़ी बहुत जो है फिर से मच्छर के अंदर, मनुष्य के शरीर से मच्छर में चली जाएगी। फिर वो मच्छर क्या करेगा, फिर वो मच्छर अपने अंदर लैंगिक जनन करेगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा, ठीक है। फिर से क्या होगा भाई, फिर से वो किसी और को जाके काटेगा, तो फिर से ये चीजें वही रिपीट होती रहेगी, लाइफ साइकिल। तो ये थी प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र, ठीक है। देखो ये बुक में दिया हुआ है, इसको एक बार आप पढ़ लेना आराम से। चलो ये वही चीज है कि चाहे देख सकते हो कि भाई ये क्या है, ये इसको आप देखो एक बार, समझ में आएगा आपको कि मैं आपसे क्या बोलना चाह रही हूँ।
ये देखो ये दो में है, ठीक है, मच्छर ने खून चूसा यहाँ पर, ठीक है, खून चूस रहा है मच्छर, ठीक है, लीवर में पहुंच गया सीधे, स्पोरोजोइट कहाँ पहुंचे, लीवर में पहुंचेंगे, ठीक है, <clears throat> liver cell में पहुंचे, लीवर सेल में पहुंच के ये क्या बन गए, <clears throat> मीजोजोइट्स बन गए, ठीक है। अब ये फट गई देखो सेल, और कहाँ जा गई, ये सीधे के सीधे रेड ब्लड सेल में गई, जहां एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ, ठीक है, जहां पे इंसान को शिवरिंग होनी शुरू हो गई, फिर ये सेक्सुअल स्टेज में आ जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। फिर कोई दूसरा मच्छर आके फिर से खून चूसता है तो देखो ये मच्छर के अंदर चले गए हैं, ठीक है, मच्छर के अंदर ये कहाँ बन गया भाई, जाइगोट बन गया है, ठीक है, जाइगोट बन गया है। फिर ये कहाँ पहुंच गया है, देखो सलाइवरी ग्लैंड में पहुंच गया है, ठीक है, सलाइवरी ग्लैंड में क्या है, प्लाज्मोडियम है, ठीक है। फिर से ये किसी को काटेगा तो ये प्लाज्मोडियम उसके अंदर छोड़ देगा, तो प्रॉपर ये पूरी साइकिल ऐसे ही चलती रहेगी। चलो अब आ गया हमारे पास सामान्य जुकाम, यानी कि कॉमन कोल्ड जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। जनरली कभी भी कहीं भी कैसे भी हो जाता है, किसी एक को हो रखा होता है तो घर में सबको फैल जाता है, एक दोस्त को हो रखा होता है तो क्लास में फैल जाता है, ठीक है। तो चलो थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। तो अगर हम इसके बारे में बात करते हैं, नहीं, पहले हमें मलेरिया के बारे में एक चीज और जाननी जरूरी है भाई कि इसकी रोकथाम कैसे होगी, ठीक है। अगर हम मलेरिया की रोकथाम की बात करते हैं, रोकथाम रोकथाम की बात करते हैं तो इसको कैसे रोका जा सकता है। तो सबसे पहली चीज की भाई अपने आस पड़ोस में क्या करना है, आस पड़ोस में क्या नालियां जो होती हैं, नालियों में क्या करना है, सफाई रखनी है, ठीक है। <clears throat> नालियों में क्या करना है, सफाई रखनी है। फिर हम कह सकते हैं कि ये जो नालियां हैं, ये जो नालियां हैं, इनमें क्या करना है, तेल का छिड़काव कर सकते हैं, तेल का छिड़काव कर सकते हैं, ठीक है, जिससे क्या होगा, जो लार्वा होता है मच्छर का वो मर जाए, लार्वा क्या हो जाए, मर जाए, उसकी डेथ हो जाए, ठीक है। चलो अगला देखते हैं कि हमको पता है भाई मच्छर का जो लार्वा होता है, मच्छर के लार्वा जो होता है उसको खाने वाली मछलियां, उसको खाने वाली क्या मछलियां, मछलियां, ठीक है, मछलियों का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है, मछलियों का प्रयोग कर सकते हैं। फिर क्या बोल सकते हैं हम भाई, जालीदार दरवाजे होने चाहिए, जालीदार दरवाजे, ठीक है, और खिड़की भी। सोते हुए क्या हो भाई, मच्छरदानी का यूज करो, मच्छरदानी का यूज करो। कई तरीके की क्रीम्स आजकल मार्केट में अवेलेबल हैं, ऑडोमास जैसे हैं, उसको यूज करो, घर में ऑल आउट लगाओ। ये सब क्या है, ये रोकथाम है इसकी, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब बात करते हैं हम सामान्य जुकाम की। <clears throat> क्या हो गया गले में, पता नहीं बोलते बोलते। चलो अगर हम सामान्य जुकाम की बात करते हैं तो भाई सामान्य जुकाम का जो रोग कारक है, इसका जो रोग हम्म सामान्य जुकाम का जो रोग कारक है वो क्या है, फटाफट से कमेंट में बताओ। रोग कारक कौन है सामान्य जुकाम का, जल्दी जल्दी बताओ कौन सा है। और जिनको नहीं पता है तो चलो उनके लिए मैं बता दूं, नासा विषाणु, नासा विषाणु समूह, ठीक है, यानी कि राइनो वायरस, ठीक है। ये क्या हो गया है, इसका रोग कारक है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं प्रभावित अंग की बात करते हैं, या फिर पहले चलो वाहक की बात करते हैं। अगर हम वाहक की बात करते हैं तो वाहक क्या है, हवा द्वारा होता है भाई, हवा के द्वारा हो सकता है, ठीक है। कैसे, संक्रमित से स्वस्थ व्यक्ति में, ठीक है, छींकने से फैलेगा, खांसने से फैलेगा, तो हवा के द्वारा जाएगा ये, ठीक। फिर चलो इसकी किसकी बात कर लेते हैं। अब हम बात करते हैं भाई प्रभावित अंग कौन सा है, इसकी वजह से कौन सा अंग प्रभावित होता है, ठीक है। तो इसकी वजह से कौन सा अंग प्रभावित होता है भाई, जो नाक होती है, नाक की आंतरिक झिल्ली, आंतरिक झिल्ली, ठीक है। और क्या है, श्वसन मार्ग, श्वसन मार्ग। देखो जब जुकाम होने लगता है तो क्या होता है, नाक में ना खुजली सी होने लगती है अंदर की तरफ, है ना। और जो हमारा गला होता है ना, इसमें क्या होता है, अजीब सा <clears throat> ऐसे करने लग जाते हैं हम, ऐसा लगता है कि कुछ चुभ रहा है गले में, दर्द सा होने लग जाता है, ठीक है। तो ये सब क्या है भाई, प्रभावित अंग है कि नाक की जो इंटरनल मेम्ब्रेन होती है और जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है हमारा, ये दोनों अफेक्ट करता है, ठीक है। चलो हमने प्रभावित अंग की बात कर ली, अब किसकी बात करते हैं भाई, आ, लक्षण की बात कर लेते हैं। चलो कि भाई इसके लक्षण क्या हैं। तो अगर हम लक्षणों को देखें तो क्या है, नाक में खुजली होना, नाक में खुजली होना, ठीक है, नाक में खुजली होना। तो ये स्टार्टिंग है। जब नाक क्या होता है, जब को खांसी जुकाम होने वाला है तो मोस्टली हमें फील होता है कि नाक में ना हमारी खुजली बढ़ गई है, ठीक है। उसके बाद क्या कह सकते हैं हम भाई, फिर बोल सकते हैं नाक से क्या है, एक लिक्विड सा निकलना, ठीक है। नाक से क्या हो रहा है, नाक से तरल का स्राव होना, मतलब निकलना, कुछ लिक्विड जैसा, ठीक है। खांसी होने लगती है, सर दर्द होने लगता है, खांसी हो गई है, सिर दर्द हो गया है, थकावट रहती है, थकावट, ठीक है। और क्या होती है, फटी फटी सी आवाज हो जाती है, है ना, आवाज बदल जाती है, मतलब आवाज बदलना लिख देते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें किसमें होती है भाई, ये सारी की सारी चीजें लक्षण दिखाती हैं, ठीक है। चलो ठीक है, ये भी हो गया है। अब ये सब तो हमारा, अरे कॉमन कोल्ड का इतना ही था बस, क्या है? अच्छा, ये कॉमन कोल्ड के बारे में ये था, है ना। तो भाई कॉमन कोल्ड के इसमें आपको ये चीज ध्यान में रखनी है कि जब भी आपको ऐसा महसूस महसूस हो रहा है कि आपको जुकाम होने वाला है, खांसी होने वाली है, तो अपने साथ हैंकरचीफ रखें, यानी कि हैंकी रखें, रुमाल रखें, कि जब भी आपको लगे कि आप छींकने वाले हो, खांसने वाले हो, तो भाई यूज करो उसको, इस्तेमाल करो। नहीं करोगे तो अपने साथ साथ दूसरों को भी ऐसे ही बीमार कर दोगे, ठीक है। और दूसरी चीज ये कि डॉक्टर से बिना पूछे कभी भी कोई भी दवाई नहीं खानी है, ठीक है। चलो आगे बढ़ लेते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और क्या बात करते हैं अब, एस्कैरिस की बात करते हैं। एक और रोग आ गया एस्कैरिस। अब एस्कैरिस क्या है, ये एक कृमि होता है। कैसा? गोल कृमि होता है। किसकी वजह से भाई? हेलमिन्थिस, ठीक है, हेलमिन्थिस में आता है ये, ठीक है। तो चलो थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। तो अगर हम इसकी बात करते हैं, किसकी, एस्कैरिस की बात करते हैं, तो एस्कैरिस का कारक क्या है? एस्कैरिस का कारक क्या है, जल्दी से बता दो क्या है इसका कारक, ठीक है। और जिनको नहीं पता है उनको मैं बता देती हूँ कि एस्कैरिसिस इसका है एस कैरेसिस, कैरेसिस, एस्का क्या एस्कैरिस, एस्कैरिस क्या है, लुम्ब्रिकोइडिस, एस्कैरिस, एस्कैरिस लुम्ब्रिकोइडिस, ठीक है। ये क्या है, ये गोल कृमि है, गोल कृमि, ठीक है, यानी कि हेलमेंथिस है ये, ठीक है। तो ये तो इसका कारक है कि जिसकी वजह से क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, एस्कैरिस की, ठीक है। चलो अब अगर इसके वाहक की बात करते हैं कि इसको लेके कौन जाता है, तो इसका वाहक है भाई संक्रमित, संक्रमित, अरे चल, प्रदूषित खाना व पानी, ठीक है, खाना व पानी इसका वाहक है। इसीलिए कहा जाता है कि गंदा पानी मत पियो, गंदा खाना मत खाओ, सड़क के किनारे जो मिलता है खाना वो नहीं खाना चाहिए। हो सकता है जो पानी यूज कर रहा हो उसमें क्या हो, गंदगी हो, ये कृमि उसमें मौजूद हो, ठीक है, तो भाई आपके पेट में चले जाएंगे, वहां जाके क्या कर लेंगे, फिर रिप्रोडक्शन कर लेंगे, जनन कर लेंगे, फिर खूब सारे हो जाएंगे। मैंने एक वीडियो देखी थी, मैं आपको बताती हूँ कि उसके, उस इंसान के पेट में क्या हो गया था, इतने सारे कीड़े हो गए थे ना ऐसे कि जैसे चाउमीन और नूडल्स होते हैं ना, तो डॉक्टर्स क्या करते हैं, फोर स्टेप से पकड़ पकड़ के निकाल रहे थे, इतने सारे थे, इतने सारे, ठीक है, वो सब किए हुए थे, ऐसे ही हुए थे ऊट पटांग खाना खाने से। तो भाई ऐसी चीजों से बचो। सोचो आपके शरीर के अंदर ये ऐसे गुचर मुचर गुचर मुचर कैसे लगेगा कि कितनी पतली पतली क्या होती है आपके शरीर के अंदर वो होती है, ये जो आपके आंतें वगैरह होती है कैसी होती है, ठीक है, उसके अंदर मिलते हैं ये। तो प्लीज बचो इन चीजों से, ठीक है। चलो फिर ये वाहक की बात हो गई है। वाहक के बाद क्या बात करते हैं भाई, आ, वाहक के बाद संक्रमण की बात करते हैं अगर हम, तो संक्रमण कैसे होता है इसका, संक्रमण कैसे होता है, स्वस्थ व्यक्ति में, स्वस्थ, स्वस्थ व्यक्ति में संदूषित भोजन करने से, भोजन, सब्जियां, ठीक है, सब्जियां जो होती हैं, और क्या हो गया भाई, फल हो गए, ठीक है, पानी हो गया, तो ये सारी चीजें अगर गंदी हैं तो इसकी वजह से आपको हो सकता है, ठीक है। चलो अगर मैं प्रभावित अंगों की बात करती हूँ कि किसको प्रभावी, प्रभाव डालेंगे ये, ठीक है, प्रभावित अंग की अगर मैं बात करती हूँ तो इसका प्रभावित अंग क्या है भाई, कहाँ असर डालते हैं ये, छोटी आंत पे, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन पे, छोटी आंत पर, ठीक है। और क्या करेगा, आंत्र श्लेष्मा, ठीक है, दो चीजों में क्या करेगा ये, असर डालता है, ठीक है। चलो ये ठीक है। इसके बाद जानते हैं कि भाई क्या जानेंगे इसके बाद, इसके बाद हम बात करते हैं कि इसके लक्षण क्या हैं। अगर हम लक्षणों को देखते हैं तो बहुत सारे लक्षण आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि शुरुआत हो जाएगी पेट दर्द से, ठीक है, क्योंकि कहा जाता है ना, आपने कभी नोटिस किया होगा कि छोटे बच्चे जो होते हैं जनरली, छोटे क्या मतलब बड़े भी होते हैं, तो जब कहा जाता है कि उनके पेट में कीड़े होते हैं तो उनको दर्द महसूस होने लग जाता है, फिर फिर कीड़े मारने की दवाई उनको दी जाती है। हम्म, तो भाई सबसे जो कॉमन है वो है पेट दर्द, ठीक है। फिर क्या होता है, उल्टियां शुरू हो जाती हैं, उल्टियां आ जाती हैं, ठीक है। फिर क्या होता है, सिर दर्द रहता है, ठीक है, सिर दर्द। फिर चिड़चिड़ापन, चिड़चिड़ापन हो जाता है, ठीक है, चिड़चिड़ापन हो गया। फिर क्या होता है, इनडाइजेशन यानी कि अपच आ जाता है, ठीक है, खाना नहीं पच रहा है। फिर आंतरिक क्या होता है, रक्त स्राव, मतलब इंटरनल ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, रक्त स्राव, ठीक है। फिर आंत में क्या होता है, जलन होती है, जलन, ठीक है, बुखार आता है, ठीक है, बुखार आ गया, और एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है, ऐसी है, ठीक है। तो ये क्या है, लक्षण है, बहुत सारे लक्षण है, ध्यान दीजिएगा बिल्कुल, ठीक है। अगर ऐसा कोई लक्षण दिखता है तो भैया तुरंत जाओ डॉक्टर के पास। फिर अगर बात करें इसके बचाव की कि कैसे बच सकते हैं, तो बचाव के बारे में बोलेंगे तो भाई पानी को उबाल कर पियो। अगर आपको लगता है कि पानी खराब है तो पानी को उबाल लो, ठीक है, उबाल कर पियो, ठीक है। फिर क्या कह सकते हैं भाई, अवॉइड करो। किसको अवॉइड करो, दूषित भोजन को, दूषित भोजन को, ठीक है। ये क्या है, इसका बचाव है, ठीक है। सावधानी ही बचाव है ऐसा कहा जाता है, तो ध्यान देना हर एक एक चीज पे। उफ, इस फोटो को देख के आपका दिमाग चकरा गया होगा, क्या है ये, है ना। तो जो फाइलेरिया है ये क्या है, ये हेलमेंथिस से होता है। किससे होता है ये? ये होता है हेलमेंथिस, हेलमेंथिस से होता है ये, ठीक है। हेलमेंथिस जनित रोग है ये, जनित रोग है ये, ठीक है। और इसको किस किस नामों से जाना जाता है, इसको हस्तिपाद के नाम से जाना जाता है, ठीक है। किस नाम से जाना जाता है, हस्ती, हम्म, हस्तिपाद, ठीक है। या फिर किस नाम से, हाथी पांव, हाथी पांव के नाम से, या फिर एलिफेंटियासिस के नाम से जाना जाता है, एलिफेंटियासिस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो अब ये जो हेलमेंथिस है, ये हेलमेंथिस क्या है अगर इसकी बात करते हैं तो भाई ये हेलमेंथिस क्या है, ये गोल कृमि है, गोल कृमि है, ठीक है। क्या है ये? गोल कृमि है। चलो ठीक है, हम समझ गए ये गोल कृमि है। लेकिन अब इसके अगर वाहक की बात करते हैं तो क्या सोच सकते हैं आप कि इसका वाहक क्या होगा? अगर हम वाहक की बात करते हैं तो भाई इसका जो वाहक है वो कोई और नहीं बल्कि एक मच्छर है। क्या है? एक मच्छर है। फटाफट से मुझे कमेंट में बता दो कि बेटा वो मच्छर का नाम क्या है, जल्दी से बताओ, जल्दी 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 फटाफट, क्या नाम है उस मच्छर का? तो जब तक जिनको नहीं पता है उनके लिए मैं यहाँ लिख देती हूँ कि भाई उस मच्छर का नाम क्या है, वो मच्छर है, ठीक है। क्या है इस मच्छर का नाम? हम्म, जल्दी जल्दी बता दीजिए ये क्या है? मादा मच्छर है, ठीक है। क्या है ये? मादा मच्छर है। और इस मादा मच्छर का नाम क्या है? एडिस, ठीक है, एडिस क्यूलेवस। और इसके साथ साथ क्या है? एनोफिलीज मच्छर, ठीक है। इसके द्वारा क्या होता है? रक्त को चूसने से होता है, रक्त को चूसने से होता है, ठीक है। चलो ये चीज समझ गए हम कि भाई ये मादा मच्छर से होता है। लेकिन अब बात आती है कि भाई इसका वाहक कौन है, ये क्या है? ओहो, ये तो हम्म किस इसके बाद ये <laughs> ये वाहक है, ठीक है। इसका क्या है, क्या बोलते हैं इसको, प्रभावित अंग क्या है कि किस पे ये प्रभाव डालते हैं, ठीक है। तो अगर हम इसके प्रभावी अंग बोलते हैं, <coughs> सॉरी, प्रभावित अंग, ठीक है। तो प्रभावित अंग क्या है भाई, किसको प्रभाव कर रहा है ये? तो ये बात करता है, तो ये किस पे प्रभाव डालता है? लसिका, ठीक है, लसिका वाहिनिया, ठीक है, लसिका वाहिनिया और लसिका ग्रंथि, ठीक है, लसिका ग्रंथि और लसिका वाहिनिया। चलो ठीक है, हम ये भी समझ गए। अब अगर बात करते हैं इसके लक्षण क्या है, हमें कैसे पता चलेगा कि भाई लोग इस बीमारी से क्या है, ग्रसित हैं, तो क्या बोलोगे लक्षण की बात आएगी तो अगर हम लक्षण देखते हैं तो लक्षण आएंगे भाई, सबसे पहला तो सबसे जो सब में कॉमन आता है कि भाई बुखार आना, जो सब में होता है, ठीक है, बुखार आ जाता है। फिर क्या होता है, शरीर जो होता है किसी भी व्यक्ति का, शरीर का जगह जगह पर, शरीर का जगह जगह पर फूल जाना, फूल जाना, ठीक है, जगह जगह पर फूल जाना। फिर क्या हो सकता है भाई, जैसे कि हाथ व पैर, हाथ व पैर का, ठीक है। इसके साथ साथ क्या हो सकता है, जो क्या होते हैं, जननांग होते हैं, ठीक है, या जो हम्म जननिक अंग बोल सकते हैं, जननिक अंग होते हैं, उनमें क्या आना, विरूपता, उनमें क्या आना, विरूपता आना, ठीक है। तो ये क्या है, ये है भाई क्या, इसके लक्षण, ठीक है। अब अगर यहाँ पे हम और क्या बात कर सकते हैं कि भाई ये जो इसका कारक है वो तो हमने डिस्कस किया ही नहीं, ठीक है, इसका कारक जो था वो हमने डिस्कस किया ही नहीं, क्या कारक है? तो भाई अगर हम इसके कारक की बात करें, चलो यहाँ लिख लेते हैं, इसके कारक की बात करें तो भाई इसका कारक क्या है, वुचुरेरिया, वुचरेरिया, वुचरेरिया ब्रॉनक्रॉफ्टी, ठीक है, ब्रॉनक्रॉफ्टी, वुचरेरिया ब्रॉनक्रॉफ्टी, ठीक है। ये क्या है, इसका कारक है। इसी की वजह से क्या होता है भाई, ये हाथी पांव, हस्तापाद, एलिफेंटियासिस, ये इसी की वजह से होता है, ठीक है। चलो फटाफट से क्या करते हैं, हमने ये सब चीजें तो देख ही ली हैं, अब इस वुचरेरिया ब्रॉनक्रॉफ्टी की क्या करते हैं, लाइफ साइकिल देख लेते हैं कि भाई ये क्या रोल करता है, ठीक है। फटाफट से चलो शुरू कर देते हैं और देखते हैं कि भैया इसकी लाइफ साइकिल में ऐसा क्या नया देखने को मिलेगा हमको। हम्म चलो आगे बढ़ते हैं। ओके देखो ये इसकी लाइफ साइकिल है, ठीक है, जिसको क्या करते हैं हम समझ लेते हैं कैसे, डायग्राम बना के, क्योंकि उसको आप बाद में भी देख सकते हो, ठीक। तो अगर मैं कहूं कि सपोज करो एक मच्छर है, ये क्या है, मच्छर है। इस मच्छर ने क्या किया, किसी वाहक को क्या किया भाई, काटा, ठीक है, क्या किया, एक वाहक को इसने काट लिया, चलो ठीक है मान लेते हैं काट लिया। अब क्या होगा, माइक्रोफाइल, अब क्या होगा, माइक्रोफाइले, ठीक है, तो माइक्रोफाइल, माइक्रोफाइलेरिया, माइक्रोफाइलेरिया क्या करेगा, रक्त जो होगा वो क्या करेगा, माइक्रोफाइलेरिया रक्त भोजन के साथ ग्रहण कर लेगा, साथ ग्रहण कर लेगा। अब भोजन क्या है यहाँ पे भाई, भोजन क्या है, भोजन है उसका रक्त, ठीक है। तो उसमें रक्त के, रक्त भोजन जो होता है उसके साथ क्या होगा भाई, वो उसको ग्रहण कर लेगा, ठीक है। उसके बाद ग्रहण करने के बाद क्या होगा, यहाँ पर वो कहाँ पहुंच जाएगा, मच्छर के, मच्छर के पेट में पहुंच जाएगा, ठीक है, पेट में आ जाता है, ठीक है, अब जब मच्छर के पेट में आ गया फिर क्या होगा भाई, दो से छह घंटे के बाद, पेट में आने के दो से छह घंटे बाद क्या होगा, वो जब अंदर आएगा, ठीक है, छह घंटे बाद अंदर क्या करेगा, अपना जो आवरण होता है उसका, जो कवरिंग होती है वो क्या करता है, उतार देता है, ठीक है, उतार देता है। और पेट की जो भित्ति होती है ना, आवरण उतार के जो पेट की भित्ति होती है, पेट की भित्ति जो होती है, ठीक है, भित्ति में क्या करता है, पेट की भित्ति में घुस जाता है, घुस जाता है, ठीक है। चलो घुस गया है ये दो से छह घंटे बाद कहाँ, पेट की भित्ति में घुस गया, ठीक है। चलो फिर क्या होता है भाई, फिर चार से सात घंटे बाद इसके, इसके चार से सात घंटे बाद क्या होता है, मांसपेशियां जो होती हैं, मांसपेशियां, वहां क्या करता है, मांसपेशियों में ये विकास करता है, ठीक है, विकास करता है, ग्रोथ करता है मतलब, ठीक है। चलो चार से सात घंटे बाद ये हुआ, मतलब दो से छह घंटे में ये हुआ, इसके भी चार से सात घंटे बाद ये मांसपेशियों में क्या कर लेता है, विकास कर लेता है। उसके बाद क्या होता है, अगले दो दिन बाद का एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कि भाई नेक्स्ट टू डेज बाद, नेक्स्ट दो दिन बाद, ओह देखो दिन में डी आई एन लिख रही हूं, दो दिन बाद, ठीक है, क्या हुआ ये दो दिन बाद, ये क्या होता है, जो लार्वा होता है उसमें बदल जाता है, लार्वा में बदल जाता है, ठीक है। और क्या करता है, धीरे धीरे अपने साइज को बढ़ाता रहता है यहाँ पे लार्वा में बदलने के बाद, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, आ, कौन सा कलर उठाए आप, कौन सा कौन सा कौन सा, चलो व्हाइट उठा लेते हैं। फिर क्या होता है, फिर ये फिलीफॉर्म जो होता है, ठीक है, उसके बाद क्या करता है ये, अरे ग्रीन ही आ गया। फिर क्या होता है, फिलीफॉर्म लार्वा जो होता है, ठीक है, ये क्या बन जाता है यहाँ पर विकास करने के बाद, फिली फिली फिल, हम्म, क्या बन गया ये, फ्लैरीफॉर्म लार्वा, ठीक है, बन जाता है यहाँ पर विकास होने के बाद।
<clears throat> ठीक है, और फिर क्या करता है ये यहाँ पर वेट करता रहता है, फिर यहाँ पर ये वेट करता रहता है, ठीक है। क्या वेट करता है यहाँ पर कि भाई जब ये मन, जब मनुष्य को काटता है, ठीक है, जब ये मनुष्य को काटता है तो जहां काटता है ना, कहाँ लिखे, कहाँ लिखे, कहाँ लिखे, हम्म, जब ये मनुष्य को काटता है तो जहां ये काटता है वहां क्या होता है कि भाई वहां से ये त्वचा में आता है और कहाँ जाता है, लसिकाणु में जाता है, ठीक है। यहाँ पर क्या करा, चलो ठीक है लसिकाणु में पहुंच गया, फिर यहाँ पे क्या किया इसने, फिर वाहिकाओं में अलग-अलग जगह जाके विकसित हो जाता है, ठीक है। वाहिकाओं में जाके क्या होता है, अगर हम लिखते हैं तो ये क्या करता है, वाहिकाओं में जाकर विकसित हो जाता है, विकसित होता है, ठीक है। चलो ठीक है, अब अगर यहाँ पर, ठीक है, अगर यहाँ पर एक और चीज लिख देती हूँ कि यहाँ पर निषेचन ना हो, अगर यहाँ पर निषेचन यानी कि फर्टिलाइजेशन ना हो, ठीक है, ना हो तो क्या होगा, ये डेड हो जाता है, ठीक है, मर जाता है, ठीक है। तो क्या होता है, ये मर जाता है। अब इस चीज को समझो, देखो कि यहाँ पर एक्चुअली में क्या खेल चल रहा है कि भाई कोई मच्छर है, ठीक है, इस मच्छर ने क्या किया, किसी वाहक को क्या किया, काटा, ठीक है। तो जो माइक्रो, जो माइक्रोफ्लेरिया होता है ये क्या करता है, जो रक्त होता है ना, ठीक है, भोजन, रक्त से भोजन के साथ साथ इस माइक जो इसको ग्रहण कर लेता है, उसको अपने अंदर ले लेता है, ठीक है। तो ये मच्छर के पेट में आ जाता है, ठीक है, मच्छर के पेट में आ गया, चलो ठीक है। अब दो से छह घंटे बाद क्या होता है, ये अपना आवरण क्या करता है, उतार देता है, ठीक है। ये क्या करता है, अपना आवरण उतार देता है, ठीक है। इसने अपना आवरण उतार दिया और जो पेट की भित्ति होती है ना, वो क्या होते हैं कि पेट की भित्ति में ये यानी कि आ, जो आ, क्या बोलते हैं, वॉल होती है, भित्ति क्या होती है, वॉल होती है, उसमें क्या होता है, ये घुस जाता है। फिर क्या होता है, चार से सात घंटे बाद ये मांसपेशियों में पहुंच जाता है और वहां पहुंच के क्या करता है, ये विकसित होने लगता है, ठीक है, ये विकसित होने लगा। उसके लगभग दो दिन बाद क्या करता है, ये लार्वा में बदल जाता है। कौन से लार्वा में बदल जाता है, फिलीफॉर्म लार्वा में, ठीक है। और क्या करता है फिर वहां पर ये वेट करता रहता है कि भाई कोई अगर ये नर है या मादा है, नर है तो मादा का वेट करेगा और मादा है तो नर का वेट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर वो वेट करता रहता है और वाहिकाओं में क्या करता है, घूमता रहता है और ग्रो करता रहता है और विकसित होता रहता है, ठीक है। अब जब वो विकसित हो रहा है तो उसको निषेचन की जरूरत है, उसको जरूरत है कि कोई नर या मादा जो भी है उसके अपोजिट जो पार्टनर है वो आए, मिले और निषेचन की क्रिया हो। अगर निषेचन की क्रिया होगी तभी क्या करेंगे, ये इन्फेक्शन को फैला देंगे। अगर नर या मादा दोनों अकेले ही शरीर में घूमते रहेंगे तो ये बीमारी आगे नहीं बढ़ेगी। लेकिन अगर गलती से वहां पर ये निषेचन कर लेते हैं तो भाई जो अभी आप हाथी पांव देख रहे थे, बीमारी से ग्रसित हो जाओगे और ये अपनी फैमिली प्लानिंग अंदर ही अंदर करते रहेंगे, ठीक है। चलो ये था इसका लाइफ साइकिल। देखो ये क्या करता है, मॉस्किटो टेक्स ब्लड मील, ठीक है, यहाँ से इसने ब्लड मील लिया, ठीक है, फिर क्या किया, ये एडल्ट्स के जो लिम्फेटिक होता है, यानी कि जिसे हमने क्या बोला, लसिका बोला, उसमें घुस जाता है, ठीक है। वहां क्या होता है, माइक्रोफ्लेरी जो होता है वो माइग्रेट करता है लिम्फोसाइट में, ठीक है। कहाँ गया ये माइक्रोफ्लेरिया जो होता है, ठीक है, वो लिम्फोसाइट में चला जाता है, ठीक है। फिर क्या होता है, मॉस्किटो जो है टेक्स अ ब्लड मील, ठीक है, मॉस्किटो क्या करता है, फिर यहाँ से जो है ब्लड ले लेता है, ठीक है, ब्लड ले लिया उसने। फिर क्या हुआ कि माइक्रोफ्लेरी जो होता है वो पेनिट्रेट कर जाता है मॉस्किटो के गट में, यानी कि उसके पेट में चला जाता है, ठीक है। और क्या करता है फिर, माइग्रेट टू थोरेटिक मसल्स, और उसके कहा मांसपेशियों में चला जाता है, ठीक है। जैसे बात हुई वहां पे लार्वा बना, फिर लार्वा बना, फिर ठीक है, फिर क्या वो मॉस्किटोज हेड एंड प्रोबोसिस, ठीक है, फिर वहां पे ये सब चीजें हो गई। उसके बाद क्या हुआ, फिर वो अपनी स्टेज वन पे आ जाता है कि फिर वो किसी इंसान के अंदर छोड़ देता है। अगर भाई यहाँ पर मेल फीमेल दोनों मिल जाएंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे निषेचन की क्रिया हो जाएगी और आदमी का बेड़ा गर्क हो गया, ठीक है। और अगर वहां निषेचन नहीं हुआ तो आदमी की बल्ले बल्ले वो आराम से रहेगा। तो जरूरी नहीं है कि अगर किसी के अंदर ये वाला क्या, किसी को इस मॉस्किटो ने काट लिया तो उसको एक ही दम ये बीमारी हो जाएगी, नहीं, अगर जब तक निषेचन नहीं होगा तब तक के आराम से रहो, कुछ नहीं होगा। तो इसलिए इतनी टेंशन की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं अगली बीमारी अमीबियासिस के बारे में, ठीक है। अमीबियासिस तो समझ ही गए होंगे नाम से कि भाई अमेज। अच्छा एक और चीज, अगर हम इसके बचाव की बात करते हैं, अगर हम इसके बचाव की बात करते हैं तो सबसे पहला भाई कि मच्छर ही पैदा ना होने दो, ठीक है, मच्छर ही पैदा ना होने दो, ना होने दो, ठीक है। चलो पहला ये हो गया। दूसरा क्या कह सकते हैं हम भाई कि घर में साफ सफाई रखो, तभी तो मच्छर नहीं आएंगे, ठीक है। सफाई का ध्यान दें, सफाई का ध्यान रखें, है ना। और क्या बोले भाई, आ, क्या ऑल आउट यूज करो, मच्छरदानी यूज करो, मच्छरदानी यूज करो, ठीक है। तो ये सब क्या है, इसके बचाव हैं। पानी इकट्ठा ना होने दें, पानी जमा ना होना, ठीक है। तो ये हो गया इसका बचाव, ठीक। चलो अब इसके बाद हम बात करते हैं अमीबियासिस के बारे में। तो अमीबियासिस के बारे में अगर हम बात करें तो 1857 में लैश नामक, तो 1850, 1857 में क्या हुआ, लैश, लैश नामक एक वैज्ञानिक थे, ठीक है, उन्होंने दिया था ये, ठीक है। और उन्होंने कहा था भाई कि ये क्या है, प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ जनित रोग है ये, ठीक है, प्रोटोजोआ जनित रोग है ये, ठीक है। चलो ठीक है, मान लेते हैं। अब अगर इसके जो है वाहक की बात करते हैं, अगर हम इसके वाहक की बात कर रहे हैं तो भैया वाहक कौन है इसका? वाहक की बात करें मतलब इसको कौन लेके आगे जा रहा है, तो भैया इसमें जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं वो मधुमक्खियां होती हैं, है ना, हाउस फ्लाई। तो वो क्या है, मधुमक्खियां कह रही हूँ, घरेलू मक्खी। क्या है? घरेलू मक्खी, घरेलू मक्खी, ठीक है, इसका वाहक है। चलो अगर स्रोत की बात करते हैं, इसके स्रोत की, अरे चल, स्रोत की बात करते हैं तो भाई क्या है, मल पदार्थ, यानी कि जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं मल पदार्थ द्वारा संदूषित, ठीक है, संदूषित जल व भोजन। अब ये मक्खियां क्या करती हैं भाई, ये गोबर पे बैठती हैं, मल पे बैठती हैं, गंदी चीजों पे बैठती हैं, वहीं बैठ के फिर क्या करती हैं भाई, उसमें जो कीड़े मकोड़े उनके पैरों में लग जाते हैं ना, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, उन्हीं को लेके ये उड़ती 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 आती है और खाने पे बैठ जाती है। अब जब खाने पे बैठेंगी तो ऑब्वियस सी बात है ना कि भाई उनके पैरों में लगे हुए जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो हमारे खाने पे, हमारे पानी में बैठेंगे ही बैठेंगे। तो ये स्रोत है कि जहां से ये चीजें उठ के आती हैं, ठीक है। चलो उसके बाद हम किसकी बात करते हैं, इसके बाद हम देखते हैं भाई ये प्रभावित अंग कौन सा है, इससे प्रभावित अंग कौन सा है जो इसे प्रभावित करता है, जो परेशान करता है, ठीक है। तो प्रभावित अंग क्या है इसका भाई, अगर हम प्रभावित अंग बोले तो आंत, ठीक है, जिसको हम इंटेस्टाइन बोलते हैं, आंत हो गया, ठीक है। और क्या हो गया आंत के साथ साथ, पाचन तंत्र है ना, हम्म, यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम, पाचन तंत्र हो गया भाई। चलो ये इसके प्रभावित अंग हो गए। अब अगर लक्षणों की बात करते हैं कि हमें कैसे पता चलेगा कि लक्षण क्या है भाई, कि ये बीमारी किसी को हो गई है, तो जब हम लक्षणों की बात करते हैं, लक्षण, लक्षणों की अगर हम बात करते हैं तो लक्षणों में क्या आता है, लक्षणों में भाई सबसे पहले क्या आ गया, पेट में दर्द होना, ठीक है, पेट दर्द, हाय राम, पेट दर्द, ठीक है, पेट दर्द हो गया। फिर दस्त यानी कि लूज मोशन, ठीक है, और दस्त के साथ क्या आना, रक्त आना, दस्त के साथ रक्त आना, दस्त के साथ रक्त आना, ठीक है। और क्या हो गया, आ, जो मल होता है, ठीक है, जो मल होता है, मल के साथ क्या होता है कि भाई श्लेष्मा का आना, मल के साथ श्लेष्मा का आना, ठीक है। तो ये क्या हो गया भाई, ये हमारा हो गया लक्षण। अब अगर इसके किसकी बात कर रहे हैं लक्षण के बाद, अब लक्षण के बाद अगर हम इसके बचाव की बात करते हैं कि कैसे बचा जा सकता है, अगर हम बचाव की बात करें तो बचाव में सबसे पहले जो दूषित जल होता है, दूषित जल व भोजन को क्या करना है, अवॉइड करना है, नहीं खाना है, ठीक है, इससे दूर रहना है। फिर क्या होगा, और क्या कह सकते हैं, जो पानी है उसको उबाल कर पियो, पानी को उबाल कर पीना, ठीक है। और क्या हो सकता है, साफ सफाई का ध्यान रखना, साफ सफाई रखना, ठीक है। तो ये सब चीजें क्या है, बचाव है इसका, क्लियर। अब इसके बाद एक और कॉमन सी बीमारी आती है भाई, जो लोगों में बहुत आसानी से देखने को मिल जाती है और लोग उसे खुजाते रहते हैं, खुजाते रहते हैं, खुजाते रहते हैं। कौन सी बीमारी है वो, फोटो में देख के आप पहचान गए होगे। हाँ जी बिल्कुल, दांत खात खुजली जो होती है ना, हम उसी बीमारी की बात कर रहे हैं। ये बहुत कॉमनली देखने मिल जाती है, ठीक है। और क्या है ये, दाद यानी कि रिंग वॉर्म कहते हैं हम। तो अगर रिंग वॉर्म की बात करते हैं, इसके अगर कारक की बात करते हैं भाई, तो कारक क्या है इसका, माइक्रो, क्या है माइक्रो, जल्दी बताओ, माइक्रोस्पोरम, माइक्रोस्पोरम हो गया, ठीक है। और क्या हो गया दूसरा, ट्राइको, ट्राइको फाइटॉन, ट्राइकोफाइटॉन और एपी डर्मोफाइटॉन, एपिडर्मोफाइटॉन, ठीक है। आदि वंशों के क्या होते हैं, कारक हैं, आदि वंशों के कवक, वंशों के कवक, ठीक है। चलो मान लेते हैं इसको। अब अगर हम संक्रमण की बात करते हैं कि कैसे होता है, संक्रमण की अगर हम बात करें तो संक्रमण कैसे होता है भाई, संदूषित क्या संदूषित मिट्टी, ठीक है, मिट्टी में मिलते हैं ये, संदूषित मिट्टी हो गया या कोई वस्तु हो गई, ठीक है, वस्तुओं या फिर जो रोगी होता है के संपर्क में आने से, संपर्क से, ठीक है, इससे होता है कि कोई भी रोगी जिस किसी उसकी कोई भी जो हमने किया, जिस किसी को दाद हो रखा है, हमने उसका कोई सामान छुआ, ठीक है, तो उस सामान पे क्या होगा भाई, ये जो रिंगवॉर्म है वहां पे भी मौजूद होगा। इसलिए कहते हैं जिसको दांत खात खुजली हो वो क्या करे भाई, अपने कपड़े अलग धोए, अपना सामान अलग रखे और किसी भी दूसरे स्वस्थ व्यक्ति की चीजों को ना हाथ लगाए, ठीक है। चलो ठीक है, मान लेते हैं। अब किसकी बात करनी है हमें, अब देखते हैं भाई इसके लक्षण क्या हैं। अगर लक्षण की बात करते हैं तो लक्षण बोले तो भैया बहुत सिंपल से हैं कि जो त्वचा होती है, त्वचा और जो नाखून होते हैं, ठीक है, उनमें क्या होता है, सूखी सूखी विक्षितियां, ठीक है, बनना। और क्या होता है, जो विक्षितियां होती हैं इनमें खुजली होना, इनमें खुजली होना, खुजली होना, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। अब अगर इसके बचाव की बात करते हैं कि भैया ये जो हो रहा है सब कुछ, इससे कैसे बचा जाए, ठीक है, तो ये कॉमन सी चीजें हैं, बहुत इजीली आप लोग समझ सकते हैं इनको, ठीक है। तो भैया इसका बचाव क्या है, बचाव भी बहुत जरूरी है बीमारियों का, वरना सबके सब परेशान हो जाएंगे। तो बचाव में हम कह सकते हैं कि भैया स्वस्थ रहो, ठीक है, स्वस्थ रहो। दूसरा स्वच्छ रहो, ठीक है, तो ये क्या है, बचाव है, ठीक है। साफ सफाई, साफ सफाई, ये क्या है, बचाव है इसके, ठीक है। तो इसलिए भैया इन चीजों का ध्यान रखो, इन चीजों का ध्यान नहीं रखोगे तो बीमारी हो जाएगी। और दूसरी बात, अगर कोई संक्रमित व्यक्ति है वो क्या है, स्वस्थ व्यक्ति से दूरी बना ले, क्योंकि ये फैलने वाली बीमारी है, ठीक है। चलो इसके बाद, ओ हो हो हो, क्या बात है, घर तो बहुत सुंदर लग रहा है ये, है ना। तो चलो इस घर को थोड़ा सा समझते हैं कि ये घर हमें क्यों बुला रहा है भाई। चलो फटाफट से देख लेते हैं, चलो देखें। अरे बाप रे, इसके ऊपर तो मुझे कुछ ये कोरोना वायरस जैसे नजर आ रहे हैं, हैं? आहा हा, ये देखो सैनिक एक किसके पीछे भाग रहा है, क्या बात है, देखो कितने बुरी तरीके से भाग रहा है। तो ये क्या है, जैसे ये घर है ऐसे हमारा शरीर है, और ऐसे ही क्या है, अरे बाप रे, ठीक है। और ऐसे ही जो हमारे शरीर में क्या होती है, कुछ कोशिकाएं होती हैं, कुछ चीजें होती हैं, कुछ तंत्र होते हैं जो क्या करते हैं, ऐसे जीवाणुओं से, विषाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। जो भी कोई क्या होता है, फॉरेन पार्टिकल हमारे शरीर में घुसता है, उससे हमारी रक्षा करने का काम करते हैं ये, ठीक है। चलो, जैसे कि क्या होते हैं, जो सिपाही होते हैं वो सीमा पे खड़े होके क्या करते हैं, कोई आतंकवादी अंदर आना, ये अंदर आता है या कोई घुसपैठ करता है तो क्या करते हैं, उसको मार भगाते हैं। वैसे ही जो हमारा प्रतिरक्षा तंत्र है वो क्या काम करता है, वो ऐसे ही जो बाहर से रोगाणु अंदर आने की कोशिश करते हैं ना, फॉरेन पार्टिकल्स, उनको ढिशुम ढिशुम करके क्या करता है, मार भगाता है कि तुम अंदर आके दिखाओ, मैं तुम्हें देख लूंगा, ठीक है। तो चलो प्रतिरक्षा तंत्र के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि भाई अगर हम प्रतिरक्षा तंत्र की बात करते हैं तो ये क्या करता है, ये एक सिस्टम है, ठीक है, जो क्या करता है, जो विरोध करता है, ठीक है, जो क्या करता है, विरोध करता है और साथ साथ सुरक्षा करता है, ठीक है, विरोध करता है और साथ साथ सुरक्षा करता है। अब सवाल आता है कि भाई विरोध किसका करता है, तो ये विरोध किसका कर रहा है, ये विरोध कर रहा है किसके अगेंस्ट में, किसके अगेंस्ट में कर रहा है ये, ये कर रहा है भाई प्रतिजन के, प्रतिजन के यानी कि एंटीजन जो होते हैं उनके अगेंस्ट में जो फॉरेन पार्टिकल्स आ गए, जैसे कि क्या हो गए, वायरस हो गया है ना, और क्या हो गया, बैक्टीरिया हो गया, प्रोटोजोआ हो गया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो ठीक है, इनके अगेंस्ट में क्या कर रहा है, ये विरोध कर रहा है और इन्हीं से क्या कर रहा है, सुरक्षा कर रहा है, ठीक। तो ये बेसिकली हमारे इम्यून सिस्टम का काम है कि विरोध भी करता है ये और सुरक्षा करता है। विरोध करता है जो चीज बाहर से अंदर आ रही है, और सुरक्षा किससे, किसकी कर रहा है, हमारे शरीर की सुरक्षा कर रहा है, ठीक है। <coughs> चलो फिर बच्चा लोग आगे बढ़ते हैं। चलो अब हम इसके, चलो ये पढ़ लेते हैं। हमारा शरीर दिन भर में कई बार रोगाणुओं के संपर्क में आता है। इनमें से बहुत से रोगाणु जो होते हैं हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं, ठीक है। लेकिन हमारे शरीर में पाया जाने वाला जो विशिष्ट तंत्र होता है, स्पेशल सिस्टम होता है, वो क्या करता है, इन रोगाणुओं को डिशुम डिशुम करके मार भगाता है और रोगों से बचाने का काम करता है, ठीक है। फिर क्या होता है भाई कि शरीर के इस अति विशिष्ट तंत्र को हम प्रतिरक्षा तंत्र यानी कि इम्यून सिस्टम के नाम से जानते हैं, ठीक। और इस तंत्र का अध्ययन करने वाली जो शाखा होती है उसको क्या बोलते हैं हम, उसको बोलते हैं प्रतिरक्षा विज्ञान यानी कि इम्यूनोलॉजी, ठीक है। अब ये जो इम्यूनिटी शब्द है ये लैटिन शब्द है, ठीक है, यानी कि क्या है, इम्यूनिस से बना हुआ है, जिसका मतलब है स्वतंत्र करना, फ्री करना।
अब एमिल वॉन बैरिंग जो थे, इन्होंने प्रतिरक्षा विज्ञान का इनको जनक कहा जाता है, ठीक है, इनको प्रतिरक्षा विज्ञान का जनक कहा जाता है, ठीक। अब जो प्रतिरक्षा तंत्र है, इन, इसमें वो जो सभी अंग होते हैं, कोशिकाएं होती हैं, उनको शामिल किया जाता है, जो क्या करती है, हमारे शरीर को सूक्ष्म जीवों से या बाहर से आने वाले पदार्थों के अगेंस्ट में क्या करती है, हमारी रक्षा करती है, ठीक है। जो मनुष्य है, इंसान है, इन सभी में क्या होता है, दो प्रकार का प्रतिरक्षा तंत्र होता है, एक होता है सहज या विशिष्ट, दूसरा होता है जन्मजात प्रतिरक्षा तंत्र, ठीक है, जिसको हम बोल नहीं <laughs> सहज या विशिष्ट या फिर जिसको हम क्या बोलते हैं, जन्मजात बोलते हैं। और दूसरा क्या होता है, अर्जित होता है या जिसको क्या बोलते हैं, विशिष्ट बोलते हैं, विशिष्ट प्रतिरक्षा, ठीक है। तो आज के लिए बच्चों इतना ही। ये सब कुछ जो हमने पढ़ा है ये आगे हम अपने अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। आज जो ये पढ़ाया गया है इसको क्या करना है, आपको अच्छे से रिवाइज करना है, भूलना बिल्कुल नहीं है, ठीक है। अभी हम जाते हैं और फिर अगली क्लास में वापस आते हैं, तब तक आपको क्या करना है, इन सभी चीजों को अच्छे से पढ़ते रहना, बिल्कुल नहीं भूलना, ठीक है। और, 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 और चलो फिर अभी के लिए बाय बाय, मिलते हैं अपने अगली क्लास में। तब तक आप अच्छे से रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए और खूब सारी पढ़ाई कीजिए। Bye bye.